इस शहर को ये हुआ क्या? कहीं राग है तो कहीं धुआ धुआ धुआ? क्यूं कोई कुछ नहीं बोलता? चुपचाप धुवे को क्यूं छेलता? हो गई परताश्त की अब इंतहा, बुझे सिगरेट पीडी, दिखे चलती जहां, पबलिक प्लेस पर सिगरेट भी ना मना है, उलंगन करने पर होगा जुर्माना, दुम्रपान ना करें, ना करने दें, दुम्रपान पढ़ेगा मनेहंगा, खुशी कौन नहीं चाहता? लेकिन किस कीमत पर? दुम्रपान मनेहंगा पढ़ता है, दुम्रपान आपके लिए हानी का रख है, और आपके चाहने वालों के लिए भी, दुम्रपान पढ़ेगा मेहंगा, शिगरेट पीना कैंसर का कारण और जान लिवा है, शाराब पीना सेहत के लिए हानी कारक है, का एलों के लिए हानी कैंसर के लिए हानी का का राम है, भ्या है खाया टुम्रा है, भीना सेहत का लिए हाता है, क्या है, पीकिना सेहतна है, प्रॉदल्स का रखन layए, भीना resting, भीना harmony, जा हमा मेहाने झाल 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 अझायँ डर्ण पर आप सबने आने की तकलीफ क्योंकि बुला लिया होता, मैं सुयम आजाता, बैठिये, बैठिये संभल कर हमारे देश की आजादी और भलाई के लिए, हमारे पुरवजों ने क्या क्या नहीं किया, इसलिए हम अपने राज जी की भलाई के लिए इतनी दूर से चलके कहां तकाहे हैं, आप से मिलने के लिए, देखे गोड़ा जी, एक जबदार घर में के जबदार संतान पैदा होता ह उसी तरह देश भख्त के घर में ही देश भख्त पैदा होता है, आपका गणेश जितना आपके लिए खास है, उतना ही हमारे राज्य के लिए और हमें खास है इस राजी का ग्रह मंतरी आपसे गुजारिश करता है गनेश जैसे जाबास पुलिस ओफिसर को यहां बुलाईए इस राजी को उसकी जरूरत है गनेश को आप जितनी जल्दी भेजेंगे हमारी जनता के लिए उतना ही अच्छा होगा उसने IPS का एक्जाम दिया ही है जनता की सेवा के लिए आपकी बात मैं कैसे टाल सकता हूँ उसे जरूर भेजूंगा लेकिन उससे पहले मेरी कुछ शर्ते हैं बताएए गोडा जी जब हमारा देश आजाद हुआ था तब गांधी जी ने कहा था कि अब हमारे देश में रामराज जी आएगा जनता ने मान भेलिया था लेकिन उनकी बात गलत साबित हो रही है आज जिधर देखो गुंडा राज, धोखा धड़ी, भरष्टा चार का ही बोल बाला है सच्चे नेता, न्याय और इंसानियत कहीं नजर ही नहीं आते इन्ही परिस्थितियों को देखकर मैंने अपने पोते को देश की सेवा कर सके इसलिए आई पियस बनाया हमारे परिवार को सरकारी वितन की कोई जरुवत नहीं है आप सब को मुझसे वादा करना होगा कि गणेश के काम में कोई दखल अंदाजी नहीं करेगा वो अपने काम को पूरी आजादी और अपने तरीके से करेगा अगर ये शर्त मन्जूर है तो मैं उसे आपके पास भेज सकता हूँ बिल्कुल गॉड़ा जी आप से हम वादा करते हैं कोई दखल अंदाजी नहीं होगी सर सर गनेश के बारे में आप क्या जानते हैं बताएए ना सर गनेश डिपार्टमेंट में दोबारा लौट आएंगे ना सर जरूर लौट आएंगे कब तक लौटेंगी सर बहुत जल ही में जोईन एनी टाइम नाओ प्लीज ये क्या है सर सी एम होम मिनिस्टर डी आई जी और इतने सारे लोग गनेश को लाओ गनेश को लाओ ऐसी डिमान कर रहे हैं आखिर ये गनेश है कौन सर उसे इतनी पबलिसिटे क्यों दे जा रही है वो जनता का एक इमानदार सेवक है नियाय का दूसरा रूफ आज पुलिस के नाम से लोग चिड़ते हैं वो जनता से प्यार करते हैं और जनता उसकी पता नहीं कैसे इतनी इज़द करते हैं उसके लिए तो मेरे पास कोई अलफाज नहीं है बेटी उसके कारनामों को अपने आखों से देखो तो पता चलेगा कहिता लिए पता हा या दाल झालफाज देखों से थाणि circular झाल भी इज़द के फिर वेगेभश पďभ प roup 212 काया Bye हैा? कि ठ Veh나대 , वक्या फ्तिके जो lat आडावासा ti जो टॉपाली इपनर स्लीज बॉडी इस गॉर्ट बोई आई रावता की देने वाले बहुत आया और बहुत गए की देने पॉर्ट आया अपार्ट आया आया वाले बहुत आया अबाइब है झाल झाल वह ए सूख ऑप हम थाए हुई संथ कौन थे ये? मैं बताओ सर्ड बोल एंपी गोड़ा इनके बारे में क्या जानते हैं? गंलोर को बनाया बसाया इन्होंने इसके लिए बहुत कुछ किया है सर और तुम लोग क्या कर रहे हो? उसे भी कार रहे हैं सर चलो शुरू हो जाओ अब बताओ ये कौन है इस पूरे मंडी और जिले के अन्नद आता थे सर मैं बताता हूँ ये विश्विश्वर जी थे तुम जानते हो इन्होंने क्या किया है? अन्नवाडी बांद बनवाया था कई कार खाने लगवाए देश का नाम उचा करने के लिए बहुत बड़े बड़े काम किये थे सर और तुम लोग क्या कर रहे हो? इन मशुर रस्तियों के नाम दुरा करे हैं सर चलो शुरू हो जाओ ये कौन है? जानता हूँ सर तो तुम लोगों का स्टेच्चू किसी ग्राउड में या किसी पार्क में लगा होना चाहिए आने वाली पीडियों के लिए एक मिसाल होना चाहिए ऐसा कुछ काम करो अगर नहीं सुदरे तो गए काम से बार बार बिवकूफों को समझाने के लिए गणेश के पास टाइम नहीं है कमिटमेंट में मैं सेंटिमेंट नहीं देखता हूँ वैसे तो मेरे नाम से ही तुम जैसो के पसीने छूट जाते हैं सर, मारने से पहले हमें यह बा समझानी चाहिए थी न मैने भी यही सोचा था लेकिन बता क्या करूँ तुम लोग लातों के भूत हो बातों से कभी नहीं मानोगे फिर भी नेक्स टाइम ट्राइ करूँगा ओफिसर्स मेरी डिशनरी में डर, खत्रा या प्राब्लेम नाम का कोई शब्द नहीं है तुम सब को बनना होगा मेरे जैसा तुम ये कैसे करोगे, क्या करोगे मुझे नहीं पता लेकिन पब्लिक को तुमारी साविस इमिजियेटली मिलनी चाहिए जब कोई भी व्यक्ति अपनी जान बचाने के लिए आपके पास आता है तब ये मत देखिए कि उसने पुलिस कंप्लेंट की है या नहीं सबसे पहले उसकी जान बचाएए, यही आपका फर्ज है अगर कोई रोड एक्सिडेंट हो, या फिर कोई एमजनसी केस हो आप लोगों को हमेशा तयार रहना चाहिए हमारा फोन बंद है, खराब है, ऐसी बहाने बाजी नहीं चलेगी फोन आने के 15 मिनिट के अंदर एम्बिलन्स खटना स्तल पर पहुँच जानी चाहिए जिन्दगी देता है उपर वाला, लेकिन उसके हिफाज़त करना हमारा कर्तब बेता है आप लोग जो ठेला खीच कर अपनी जिन्दगी चलाते हैं, उन्हें आज के बाद किसी को भी 10, 20 या 50 रुपय रिश्वत देने की जरूरत नहीं है आपके एरिया में जितने ठेले हैं उसे कॉर्पोरेशन में रजिस्टर कीजिए हर महिना ये कितना देंगे वो फिक्स कीजिए, तभी ये लोग सुकून से जी सकेंगे इससे करप्शन भी कम हो जाएगा और सरकार का इंकम भी बढ़ जाएगा हर एक स्कूल, कॉलेज और जहां लड़कियां काम करते हैं चाहे वो प्राइवेट जगा हो या गवर्मेंट जगा हो सब जगह सेक्यूरिटी का बंदबस है या नहीं ये चेक करो मैनेजमेंट से कहो कि वो रिपोर्ट देते रहें अगर किसी ने कुछ कहा या पूछा तो कहो कि ये गणेश का ओर्डर है और ये कमपल्सरी गुद मॉर्निंग सर्व ये फाइल किस ने दिये मुझे आहला है है is इसके लिए लास्ट विक मेरी शाधी होई थी आजी हनीमून से लाटा हूं इसी खुचिझी में सर इतना ही क्यों? और लीजे ना. और किस लिए? एपसंट होता रहे तामने सर. इसी लिए सर. किस की गैरेंटी पर? अपनी गैरेंटी पर सर. मुझे एक लड़का पैदा करना है इसी गैरेंटी पर सर. उसे लिखा पढ़ा कि एक अच्छा डॉक्टर बनाना है सर, उसकी सेल्फ गैरेंटी पर ये बताओ, तुम हो तो तीन फुटिया, तुम्हें ये काम किस ने दिया? रिश्वत देना पढ़ा सर, कितनी? छे लाख रुपे मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि तुम्हारे पिता मजदूरी का काम किया करते थे, फिर इतना पैसा कहां से आया? जार लिया ना सर किसकी गैरेंटी पर? तेरी शादी होगी इस गैरेंटी पर सर शादी से कर्जे का क्या ले ना देना? सर ससुराल वाले दहेश देते हैं न सर ओ अच्छा ये बता, अगर कोई सर फिरा तेरी बीवी को उठा कर ले जाएगा तो क्या करेगा? दूसरी शादी कर लूँगा सर सर, वो नहीं तो दूसरी सही, वो कहते हैं न तू नहीं तो तेरी बेहन दूसरी वाली को अपने इशारे पर न चाने जैसा बनाऊंगा नहीं माने तो उसके इशारे पर मैं नाशता रहूंगा सर सर, उपर वाले ने जिन्दगी दिया है तो खाने के लिए चारा भी तो देगा न सर छोड़िये न सर, बाकी सब चलता रहा है तो फिर चलो, एक छोटा सा केस है, निप्टा कराते हैं I am ever ready, सर बैंगलूर कॉलेज के लड़कियां जब कॉलेज से छूटती हैं तो तुम सब लोग टी स्टॉल के पास खड़े होकर आवार्गी करते हो वो अपनी इजद बचाने की कोशिश करते हैं तो जबरदस्ती करते हो उसके बाद जब पुलिस वाले तुम्हें ढूंटते ढूंटते आते हैं तो तुम जान बचा कर भाग जाते हो किसी बिल्डिंग के उपर से जब करने की कोशिश करते हो और हम लोग तुम्हें शूट कर देते हैं तब तुम लोग मा कहकर नीचे गिरते हो अरे ये सब पुराना खेल है वही चोर और पुलिस वाला बोर हो गया हूँ मैं इस खेल से चलो हम लोग एक काम करते हैं इस गेम को थोड़ा चेंज करते हैं बाले तुम लोगों के पास एक मिनट का टाइम है उसके अंदर तुम लोगे हतकड़ी पैन के चुपचाप गाड़ी में बैठोगे तो सेफली लोक अप पहुँच जाओगे तुम्हारे बाल बच्चे आकर तुम्हें देखकर खाना देखकर खुशी-खुशी घर जाएंगे वरना तुम लोगों की यहीं पर समाधी बना दूगा सोच लो क्या करना है यार टाइम स्टार्ट्स नाउ यह क्या सर टाकोरी लोगों ने अपके बात मान ली सिर्फ यही नहीं अच्छे अच्छों का भी यही आल होता है मान के सर कुछ लोग तो मेरा नाम सुनते घबराते हैं यही है इस वर्दी का पावर यस सर सेफ एक छोटी से रिक्वेस्ट है सर जब कभी किसी का इनकाउंटर करना हो ना तो मुझे कुछ देर पहले बता देना सर क्यों? छुटी के अर्जी ले लूँगा सर यहां बाहु बेली के सारे जीने वाले बहुत सी फैमिली है सर इसलिए प्लीज प्लीज मेरी खाते सर देखते हैं इस शहर में कई आये और गये लेकिन यहां ठीके रहने वाले हमारे भाई को वह नहीं जानता तुम लोगों को यहां काम पे किसलिए रखा गया यह याद नहीं है रिश्वत खाने के लिए और घर पे चुपचाप जाके सोने के लिए देख क्या रहा है हमारे लड़कों को बाहर निकाल F.I.R. बन चुका है अब हम उन्हें नहीं छोड़ सकते एक काम कर तू इससे बाहर निकाल और उसकी जगे किसी और को अंदर बैठा दे कंप्लेंट में उसका नाम बदल दे और उसको जल्दी से बाहर ले किया भूलो मत या वर्दी क्यों दी है जब जन्ता हमारे पास अपने तकलीफ लेकर आती है तब हमें खड़ा होना चाहिए ना कि इन जैसे गुंडों के सामने जो कि हमारे समाज की गंदगी है इन्हें तो बस मिटा देना चाहिए ए गनेश ए चिला मत यहाँ सभी लोग मेरा नाम जानते है हमारे बोस्त परताब काली को तू जानता नहीं है वो जो भी हो मुझे उससे क्या वो क्या चीज है उसका बाप भी आया ना तो भी उसको नहीं छोड़ूँगा डायलोग अच्छे से सुन ले और उसको सुना जाकर बोल दे उसे मैंने उसे यहां बुलाया चल अब निकल यहां से तुम बहुत गलत कर रहे हो अभी तक तो कुछ भी गलत नहीं किया है लेकिन एक पल भी तू यहां पर रुखा तो मुझे नहीं पता मुझे क्या गलती हो जाएगी इसे मेरे स्टाइल में भार का रास्ता दिखाओ इसे कोन चलाएगा सर लालस में आकर इसे स्टार्ट करके बैट कर आता गिर पर जाता हाथ पर तूट जाती तो जिन्दीगी स्क्राइब हो जाती सर सर मेरी अभी बिशादी हुई है ढका मार के अपने परिवार को चलाना चाहाँ चलो हट जाओ बैठिए न सर अराम करो अराम करना मतलब अज़स्ट करना सर सर में उपर से एक्सपोर्ट को आँ सर जब से धर्ती पर आया हूं तब से हर चीज अज़स्ट ही करते आया हूं सर ठीक है मैं जलता हूं सर छोटे बच्चे जैसे साइकल चलाते हैं वैसे इसको मतले जाई ऐसा क्यूं सर पंचर हुआ तो मुझा ही बनाना पड़ेगा क्या वोला क्या वोला तु अधिक प्लेस पे मारा मारी करना पता नहीं तुझे अप उनको जो सही लगेगा करेगा अप उनसे पूछते वोला तू काउन पढ़ना लिखना आता है क्या ठीक से देख ओ गर नेश आरे वा मतलब तु बगवान है मैं भगवान नहीं हूं उसका आउतार हूं और यह मैं नहीं कहता यहां की जनता कहती है बपा मोरिया तुम उत्तर से हो या दक्षण से हो दक्षण का भाई उत्तर के इलाखे के लख़णे में नहीं पढ़ने का व करने का अपन उत्तर का है और तू दक्षण का तेरी स्यान पट्टी अपने लिमिट तक ही रखने का उत्तर दक्षण पूरा पश्री मागने यहीं शान्य वायव्य नहीरुत्य इन आठो दिशाओं पर सिर्फ गणेश का ही कानून चलता है इस गणेश का दरबार इस शहर क हर गली-गली में लगता है मेरी लिमिट बताने वाला आज तक इस दुनिया में कोई पैदा ने हुआ तो तू क्या चीज़ है अगर तू मेरे लिमिट में होता तो इसी वक्त तेरी खोपड़ी खोल देता यह दूसरे के लिमिट है इसलिए हाथ में गोली मारी है हॉस्पिटल ले जाओ इसे फॉरन वरना खाने के वांदे हो जाएंगे सर क्या है रे सुना आए तूने प्रताब के लड़कों को अरेस्ट किया है उन्होंने गलती की थी सर इतनी बड़ी क्या गलती कर दी उन सबने एक बंदे को थोड़ा सा पीट दिया आपके नजर में छोटी बात है सर लेकिन मेरी नजर में वो गुना है यही कह ठीक है जो हुआ सो हुआ उन सबको छोड़ दो यही आप रिटन में दे दीजिए सर उसकी जरूरत नहीं है तो फिर आइम सौरी सर मैं उन्हें रिहा नहीं करूंगा तुमारा सीनियर यहां का कमिशनर तुमसे कह रहा है रिहा कर दो उन्हें यही हमारे डिपार्टमेंट का सबसे बड़ा श्राप है सर PC सब इंस्पेक्टर का गुलाम है सब इंस्पेक्टर इंस्पेक्टर का गुलाम है इंस्पेक्टर ACP का गुलाम है ACP DCP का गुलाम है पूरा डिपार्टमेंट एक दूसरे की गुलामी करते हुए जी रहा है ये गुलामी करना छोड़कर कॉंस्टेबल से लेकर डीसीपी तक इमानदारी से अपना फर्स निभाए तो इस देश को रामराज्य होने से कोई नहीं रोक सकता आप ही नहीं डीसीपी आकर भी कहेंगे तब भी मैं उन्हें नहीं छोड़ूँगा ये मैं नहीं कह रहा प्रताप का ओर्डर है उससे टकराओगे तो कुरसी तो दूर गाउं में भी नहीं टिक पाओगे मैं कुरसी के लालच में नहीं जी रहा हूँ खाकी के विश्वास पर जी रहा हूँ मेरे पास सिर्फ दो जोड़ी उनिफार्म और सूटकेस है हिंदुस्तान के किसी भी कोने में जहां चाहे भेज़दो मैं जी लूँगा पूरा देश मेरा घर है एक वक्त का खाना एक घर में खाऊंगा तो भी जी लूँगा लेकिन मेरे घर खतम नहीं होंगे प्रताप से टकराना तेरी सबसे बड़ी गलती होगी प्रताप के गुंडे प्रताप के चम्चे प्रताप के गुलाम आखिर है क्या वो चीज प्रताप के आदमी है किसी भी गली में लफड़ा हो जाए तो सब प्रताप का नाम लेते हैं आप भी उसी के नाम की बीन बजा रहे हो लगता है आप भी उसी के गुलाम बन चुके हो लेकिन मैं उसका गुलाम नहीं बनूँगा फेस करने को तयार हों से जब चाय बुलाईए झाल झाल पुलाई 5 को जाए टुलाईए बाई आप यहां आकर हमेशा इस तरह गिद्दों को मास डालते हो इसी क्या वजय है लक्ष्मी पुरान का पालन भक्ती से कर रहा हो इससे संकट निवारन होता है और दुश्मन हमसे कभी जीत नहीं पाता गिद्द लक्ष्मी है यह हमारे कुल देवता है यह हमेशा मेरे सामने साइलेंट रहते हैं क्योंकि यह जानते हैं कि मैं कितना वाइलेंट हूँ बाई वो गनेश हमारे लड़कों को नहीं छोड़ रहा है गनेश कौन है? वो शहर का नया एसीपी है भाई आपका नाम बताया तो उसने आपकी बेजती की और कहा कि थाने में आकर मिलने के लिए बोलो जवान खोन गर्म खोन होता है वो जादा उबलना नहीं चाहिए तुम्हें काम करो फुलो का एक हार और फल की टोकरी लियाओ रिलेशन बनाते हैं तयास्पाइ मुझसे नहीं हो रहा कहना कि मैं अपने उपर जुल्म नहीं कर सकता दूसरों पर जुल्म करने का शौक है बॉडी जानदार है और इजनल लगता है तूर से देखने वालों को थोड़ा डावट होता है पास आकर देखने पर पता चलता है कि 101 परसंट ओरिजनल है डायलोग डिलेवरी अच्छी है फिल्में ज्यादा देखता हूँ सुना है कि तुम हमारे लड़कों को छोड़ नहीं रहे हो और ये भी धमकी दी कि मेरे सामने प्रतापकाले को हाजिर करो लो मैं हाजिर हो गया मुझसे मिलने के लिए हर कोई मेरे घर पर आता है तुम पहले इंसान हो जिससे मिलने मैं आया हूँ यू आर वेरी लग्की ए हार देना जरा कहते हैं अगर किसी से पहली मुलाकात हो इधर देखो उससे हार पहनाओ और फल की टोकरी भेट करो फ्रेंड्शिप बहुत गहरी हो जाती है वोक आउट के बाद फ्रूट जूस पीना बॉड़ी के लिए अच्छा माना जाता है सही टाइम पर फ्रूट ले आयो जरा यह ले लो इनका जूस बनाओ सबको पिलाओ गनेश रीबन काटने वालों को तो तुमने दिखाऊगा अब करदन काटने वाले को देख लो मैं इसी काम के लिए मशूर हूँ तुम्हें खुद की दारीफ करने के आदत होगी मुझे जरूरत तक नहीं पड़ती इस शहर के हर क्रिमिनल के चहरे पर तुम्हें मेरा विजिटिंग कार दिखेगा यहां बच्चे से लेकर बोड़े तक मेरे बारे में पूछोगे तो सारे डीटेल्स बता देंगे तुम जिस सवाल को लेकर आये थे उम्मीदे उसका जवाब मिल गया तुम्हारा अंदाज बहुत पसंद आया दिल खुश हो गया लव यू प्यार है कमिशनर इस गरनेश को तुमारे डिपार्टमेंट में कितने दिन हुए है यही कोई दो मैंने सर एनि मार्क्स, रिमार्क्स रिमार्क्स तो कुछ भी नहीं, मार्क्स बहुत सारे है वक्त निकल जाने के बाद भी वो ACP बना ठेले वालों से लेकर कॉलेज स्टुडेंट तक के लिए वो रोल मॉडल है पुलिस डिपार्टमेंट में जितनी इज़त है उससे ज्यादा जनता में मैसूर का चैलेंजिंग स्टार, लिटिल रेबल स्टार ऐसे नाम दिये हैं लोगों ने उसे फेस्बूक, वाटसाइप से लेकर गूगल तक सब जगे वही चाया है वैसे बात क्या है? इस इलाके को मैंने समाला है ताकत की जोर पर आज तक किसी की नजरे मेरे सामने नहीं उठी और जिसकी उठी उसके दुनिया खुमा दी पहली बार कोई अपनी टककर का मिला है उस लड़के में जो एटिटूड है इस डेंजरस प्रताप काले के सामने आज तक किसी ने अपनी जुबान नहीं खोली और वो मेरे मुँँपर मुझे धमकी दे रहा है उसके एटिटूड की आगी अगर मैं जुग क्या तो मेरा अस्तित्व नहीं रहेगा लोगों में मेरी तैशत खाप मोझाएगी उसके कमजोरी क्या है ये तुमें सैलेंटली पता लगाना होगा कमिशनर अरे हमारा काम पूरा हो चुका है हमने कंस्ट्रक्शन के लिए जो बजट दिया था वो भी अप्रूव हो चुका है फिर यहां रेस कोर्स में आकर घोडे कैसे दोड़ाये जाते हैं ये देखने का क्या मतलब है अरे बेवकूफ रेस कोर्स का बजट तो अप्रूव हो गया लेकिन हमारी कमाई का क्या ओ ऐसा तो ज़रा ध्यान से देखना है देखो देखो मुझे बिना मेरी गल्फ्रेंट को एक बहुत ही अच्छा सा गिप्ट देना है ओ माई गॉड ओ माई गॉड चिको अरे उसने तो घोड़ों को भी पीछे छोड़ दिया राज्थानी एक्सप्रेस भी इसके जितनी तेजी से नहीं भागती है वाव वॉइफ्रेंट हो तो ऐसा हो यार कमाल है यूनो मुझे देखने दो तुम्हें सच मुझ घोड़े की टांग पसंद आगी ज़रा ठीक से लेखो इस घोड़े की बात कर रही हो सबर्दस चीज है इस घोड़े का नाम गनेश है अभी अभी बैंकलोर से आया हुआ नया IPS ओफिसर है ओफिसर है ये बचपन से सपना था यार किसी इंस्पेक्टर से लव करूँ लव? वो भी पहली बार वो क्यों? नहीं हो सकता? मैंने ये तो नहीं कहा कि लव नहीं हो सकता लेकिन इसके साथ प्यार करना मतलब बड़ी जंग लड़नी पड़े अगर तुम जीती तो हो सकता है उसका दिल तुम्हारे लिए धड़क न लगे आरी तो तुम्हारे हाथ में खंबा भी आ सकता है तुम्हें ये सब बहुत सोच समझ के करना पड़ेगा लेकिन तुम करोगी क्या? और क्या? प्रपोस करूँगी मुझे इसमें मत फशाओ हलो? मैडम बोलिये आप आगे बढ़िये मैं फोन पर बात कर कहता हूँ अलो? अब बोलिये मैडम जी बात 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 करना तुम्हारे आपके घर का कुट्टा कैसा है बताईए क्या बुखान आ गया? आजकल हर जिका डेंगू फेला हुआ है मैं आपको एक डॉक्टरिटा नंबर देता हूँ वो इंसानों के साथ कुट्टोंगा भी इलाज करता है जरह अरे आपकी आवास क्यों नहीं आ रही? अभी तक तो ठीक सुना दे रहा जा बेकर नाटक करना बंद करो बहुत हो गया ड्रामा, अब चलो हलो, हलो, हलो क्या है, तुम इस तरह पोली स्टेशन के अंदर क्यों गुख से चले आ रहे हो, क्या काम है? आपके साब से मिलना है बॉस इस बेरी बीजी, प्लीज आप लोग जा सकते हैं कहो कि उनकी मिसिस आइха मिसिस, वोने वाली मिसिस वोने वाली और तुम कौण? मैं उनका साला हूँ वोने वाला साला अच्छा, साला? कलर करेक्शन होगा तभी भाएवेन लगोगे वो जैसा भी है, तुमें हॉससे क्या करना है यहोने वाले पतनी तो मैं साला हुआ कि नहीं, प्लीज गो, अच्छी बत, बुलाता हूँ, कहें तो अभी बुलाता हूँ, प्लीज टे हीर, नाम बाहु बली, है एक दम मामूली, कहा है, मामूली, नहीं, आपको नहीं, इस्क्यूज में सर, आपको ढूंडते हुए, आपके साहब बला रहे है, यह क्या है डंडा, यह डंडा नहीं, हतोडा है, समझ गया, ठीक, जाओ अंदर, कहां कहां से चले आते हैं, इस केस के जो भी प्राइम बिटने सर, मेरा नाम है जीकू, और इनका नाम, प्रिया, किस काम से आया हूँ, वो तो आपको हम, आपको प्रपोस मोरिया, अब तुम तो बोला ना, सब मैं ही बलूँगा क्या, I love you, मैं तुमसे बहुत प्यार करने लगी हूँ, क्यों? मुझे नहीं पता, बस प्यार हो गया, और मैं तुम्हारी दीवानी हो गई, अब तुम्हें भी मुझसे प्यार करना होगा, मैं प्यार क्यों करूँ? IPS Officers या Engineers प्यार नहीं कर सकते, ऐसा कोई रूल है क्या? ऐसा नहीं है तो तुम्हारे इंकार करने की वज़े क्या है? मुझे में कोई कमी है क्या? बाल, आखें, होट, लाजवाब है, दिखने में परफेक्ट हूँ, और हाइट भी परफेक्ट है, हम साथ खड़े होंगे, त परफेक्ट की ही हाद मेरे, तुम्हारे जैसे नमुने मुझे पसंद नहीं आते, चलो निकलो यहां से, मतलब मुझे लाउशो में इंट्रेस्ट नहीं है, जाओ अपने टाइप का लड़का ढूंडो, मैंने भी इसे यही समझाया सर, वाइन के ग्लास में कभी बीर डाल कर नहीं पिया जाता, सही एक्जेंपल दिया ना सर, नहीं गलत था, ए चलना, चल, मैं कुछ नहीं जानती, मैं तुम्हीं चाहने लगी हूँ, और I love you तो कह चुकी हूँ, तुम्हारे पास प्यार करने के अलगा कोई option नहीं, एक मारूंगा, ए चिक्कू, क्या मैं दिखने मे खुबसूरत नहीं हूँ, और हाइट भी एकदम परफेक्ट मैच होती है, ऐसा चांद का टुकड़ा उसे कहा मिलेगा, वो एक अच्छा चांस मिस कर रहा है, उस IPS के साथ मेरी जोड़ी एकदम सही है ना, पहली बात तो ये है कि वो एक किसान का बेटा है, इन कपड़ों मे इस सो इजी यार, ऐसा क्या, यहां पर आने से पहले मैं भी एक साडी के बहुत बड़े शोरू में काम करता था, वहां जितनी भी गुड़ियां थी उनको साडीयां मैं ही पहनाता था, वो भी अपने हाथों से, में डूर के मैने कुइन को, बिल्कुल अपने गल्फरेंड क मैं हर रोज सजाता था, वो भी अपने हाथों से, वरना मेरा खाना ही अजम नहीं होता था, प्लीज हेल्प यार, कम यार, अंकल स्टाप, अंकल प्लीज स्टाप, प्लीज स्टाप, प्लीज स्टाप, प्लीज अंकल, अंकल, प्लीज स्टाप, प्लीज अंकल, अंकल, क्या ह वह बेटा इस स्कूल के लिए लेट हो रही हो, तो फिर, अंकल देखे इन्हें क्या हुआ, अरे बबरे, सर, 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 क्या हुआ सर, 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 माइनर हर अटेक हुआ है, हम ट्रीट मेंन देरें, सब कुछ ठीक हो जाएगा, नम्तिन टूबरी, तुम्हारे ड्राइवर अंकल को कुछ नहीं हुआ है आधे घंटे में ठीक हो जाएंगे चलो तुम्हारे स्कूल का टाइम हो गया मैं ड्रॉप कर देता हूँ कोई बात नहीं अंकल जब बाकी दिनों में में लेट हो जाती हूँ और पापा ममे के पास भी टाइम नहीं होता तब यहीं ड्राइवर अंकल मेरा इंतिजार करते हैं तो क्या आज मैं आधे घंटे के लिए इनका इंतिजार नहीं कर सकती मुझे ड्राइवर अंकल के ठीक होने का इंतिजार करने दीजे, प्लीज ठीक है बिटा आपको कुछ नहीं होगा अंकल, आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे आप रोहें मत आज मैं यहाँ जिस विशय के बारे में बात करने आया हूँ, वो आप अच्छी तरह से जानते हैं हर माबाब अपने बच्चे को अच्छी स्कूल में डालते हैं ताकि उनकी पढ़ाई अच्छी हो आने जाने में तकलिफ ना हो इसलिए वो वैन का इंतिजाम करते हैं लेकिन स्कूल के ट्रस्टीज पैसे कमाने के लालच में स्कूल वैन में सही ड्राइवर्स नहीं रखते पचास की कैपैसिटी वाली वैन में सो बच्चों को ठूसते हैं इसलिए दुरगटना होती है और ऐसी एक दुरगटना हाल ही में मेरे इलाके में हुई है मैं स्कूल के ट्रस्टीज को या गाड़ियों के मालिकों को एक बात बताना चाहता हूँ जितनी भी स्कूल वैन से उनमें स्पेर ड्राइवर का होना जरूरी है हर पंद्रे दिनों में एक बार हेल्थ चेक अप और आई चेक अप होना चाहिए और हर एक ड्राइवर को हेल्थ इंशरंस भी दिलना चाहिए स्कूल चाहिए कौनसी भी हो इन रूल्स का आज से सभी को पालंग करना ही होगा कल स्कूल के बच्चों को परिशानी हुई ड्राइवर के साथ हाथसा हुआ ये रूल पास करने के पीछे वजा जनता की सेवा के लिए ये वर्दी पहनी है किसी वजय की ज़रूरत नहीं आपको भरोसा है कि ये रूल लोग फालू करेंगे इस रूल को हर किसी को फालू करना ही होगा नहीं किया तो विदिन ट्वेंटिफोर आज उस स्कूल का लाइसंस कैंसल किया जाएगा गनेश जी की जए गनेश जी की जए तो अपने आपको समझता क्या है स्कूल वैन के ड्राइवर के साथ है के एक्स्ट्रा ड्राइवर होना चाहिए ये रूल बनाने वाला तू कॉन है हर जगा भगवान नहीं पहुँच पाते हैं इसलिए जन्ता की सेवा और रक्षा के लिए मैं उनका पर्मनेंट पीए हूँ अपना ये पोस्ट पर्मनेंट रखना चाहता है तो अपने एरिया के अंदर में ही अपना काम देख पूरे करनाटक में 120 स्कूल है हर एक स्कूल में 20-20 गाड़ियों के हिसाब से पकड़ो तो 120 स्कूल में 2400 गाड़िया होती हैं इसका मतलब 2400 एक्स्ट्रा ड्राइवर हर किसी को महिने का 15,000 तंखाद दें तो हर महिने 3,60,000 लाक और साल का 43,20,000 लाक रुपयों का लास होगा तुम सिर्फ पैसों के बारे में ही सोचते हो लेकिन मैं उन बच्चों के बारे में सोचता हूँ जो अपने माबाप को जान से भी ज्यादा प्यारे हैं अब मैं अपना हिसाब बताता हूँ 120 स्कूल मतलब 2400 गाड़ियां हर एक गाड़ी में 30 बच्चे मतलब कुल 22,000 बच्चे हर बच्चे से हर महिना 10,000 लियाए जाता है मतलब 30 बच्चों का होता है 3,000,000 25,000 का लोन पकड़ो, 50,000 का डीजल पकड़ो, 25,000 ट्राइवर का पकार पकड़ो एक लाख माइनस होने के बाद भी दो लाख बच्चते हैं और मैं तो तुमसे कह रहा हूँ सिर्फ 15,000 रुपए खर्चा करने को अगर बाकी लोगों की तरह तुम भी मेरी बात मानोगे तभी तुमारा लाइसेंस कंटीनियो होगा वरना, on the spot कैंसल कर दूँगा उसका भी एक टाइम आएका जब टाइम आएका तब सोच लूँगा कंबे पर स्टार है इसलिए बहुत फटपड़ा रहे हो जनता का दिया हुआ स्टार तो मेरे माथे पर है ये तो बस उसका रिफलेक्शन है देखता हूँ, ये रिफलेक्शन कब तक काईम रहेगा रिफलेक्शन रहेगा है नहीं मुझे नहीं पता लेकिन इस्टार हमेशा रहेगा चाहे कितना भी फटपड़ा ले तू लेक है सर से एडी तक जोर लगा ले लेकिन तू चाहेगा ये कालेक तू सवादा है हाई कल घोड़ों के साथ भाग रहे थे आज क्यों अकेले भाग रहे हो? कल तुम दो लोग आये थे आज तुम अकेले ही आई हो क्या वज़ा है? कल तुमने कहा था ना तुम्हें लड़कियां साडी में बहुत खुबसुरत लगती है उनकी चूडियां अच्छी लगती है इसलिए ट्रडिशनल तरीके से आज सच कर आई हूँ रात भार जग कर प्राक्टिस की है तब कुछ रिजल्ट आया है उमीद है तुम्हें अच्छा लगा होगा तुम्हें अच्छा तो लगा ना तुम्हें क्या लगा? साडी पहन के आने से मुझे प्यार हो जाएगा तुम्हें ने तो कहा था मैंने कहा था साडी पहने हुए लड़किया अच्छी लगती है मुझे अच्छी लगती है इसका अपका इसका मतलब? क्या है? तुम लोग हमेशा सोचते हो कि मेरा बॉइफ्रेंड ऐसा हो वैसा हो आएस हो, आइपी आइस हो उससे कम नहीं चलेगा तो फिर मैं भी लड़की के बारे में जाने बिना ऐसे कैसे प्यार कर सकता हूँ? मैं तुम्हे अपना नाम, बायो डेटा, सब कुछ बता चुकी हूँ बस नाम बताने से प्यार हो जाएगा मेरी गल्फरेंड किसी रानी जैसे दिखनी चाहिए सपनों में आनी चाहिए पागलपन हो, दिवानगी हो, दिल में बसनी चाहिए सुख दुख की बाते करनी चाहिए बार-बार परिशान करना चाहिए, ऐसे ही मेरी खौईशे है वो सब छोड़कर, एक साड़ी पहन कर आने से तुम से कैसे प्यार हो जाएगा? अब मैं अपना सारा काम छोड़कर तुम्हारे सपनों में भी आऊँ तुम चाहती हो कि मैं अपना काम छोड़कर तुम्हारे पीछे हो तुम अगर दो कदम आगे बढ़ो, तो मैं भी सोच सकता हूँ अगर मेरे दिल में बसना चाहती हो, तो थोड़ी मेनद तो करने ही पड़ेगी. ए, तु इस वक्त यहां क्या कर रहा है? आपके सपनों में आया हूँ, सर. अबे, मैं खुच जाग रहा हूँ, तो तु सपने में कैसे आ सकता है? वो सब मैं नहीं जानता, सर. वो चाहती है कि मैं आपके सपनों में आऊ, इसलिए वो अपने साथ मुझे लाई है, सर. उसे यहां आने में शर्म आ रही है, आप ज़रा जा कर देखे न, सर. तुम्हारे सपनों में आई हूँ, मैं. एए, ड्रीम का बोर्ड लाने से कोई सपनों में आता है क्या? चल निकल यहां से. अरे मेरी बात से लिया, सर. चुप-चाप जा. इस वक्त उसे कहां लेकर जाओ, मेरे घर वाले तो बहुत स्ट्रिक्ट है. पूरा ड्रीम गेट अप है, तुभारा दिल जीतनें के लिए. अब तो मान जाओ. क्या मान जाओ तुम्हारा सर, ये क्या मजअक लगा रख है? मजअक मैं नहीं कर रही, तुम कर रहे हो. मैं? तुम ही कर रहे हो इलजाम मुझ पर लगा रहे हो और जो तुम मेरे सपनों में आते हो रात भर में तुम्हारा tutorial जेलती हूँ पता है मैं सपनों में कब आया दुबारा सपनों में आओ तब बताऊंगी मा ने तुम्हें पाला और बाप ने सही रहा दिखाई मेनद से पढ़ने लिखने के बाद आफिसर बने तो गवर्मेंट ने तनख्वा दी हम हमें पालने वाली मा के प्रती जितने वफादार होते हैं क्या हम सब अपनी ड्यूटी की तरफ उतने ही वफादार हैं सब कुछ परफेक्ट सर नेक्स मेरे एरिया में कोई कंप्लेंट नहीं है सर मिस्टर बली ये सर बोलिये मैडम साब साब में बाबु नेगर से आयू मेरी बेटी की शादी हुए एक आफता भी नहीं हुआ साब कुछ बदमाश बाइक पर आए और इसका मंगर सुतर और हार छीन कर ले गए साब मैंने आइटी आईयल से पढ़ाई की है मेरी माँ को कैंसर है सर अपने गर में सब का पेट भरने वाला मैं आकेल आई हूँ कमाने काये की रास्ता था मेरा आटो वो भी किसी बेरा हमने चोरी कर लिया मैं ग्यान भारती से आया हूँ सर एक साइकल के लिए मैंने सरकार को कई बार अरजी दिया सर पर नहीं मिली मेरे जन्म दिन पर मेरे सारे दोस्तों ने मिलकर मुझे तोफे में एक साइकल दी थी सर पब्लिक पुलिस के पास आती है कंप्लेंट लिखवाने को पहली बार पुलीस के खिलाफ कंप्लेंट लिखवा रही है मैं माफी मांगता हूँ अपने डिपार्टमेंट की तरफ से मैं शर्मिंदा हूँ इनसे आपको दुबारा शिकायत नहीं होगी ये मेरा वादा है आप जा सकते हैं बापुजी नगर, शंकर नगर, ITIL, आउट, न्यान भारती, आर आर नगर के इंस्पेक्टर शोड काम इन फ्रन्ट लाइन रिमूव यो कैप जब तक शेर की महर वाली टोपी तुम लोगों के सर पर है तब तक तुम लोग on duty होते हो और जब वो तुमारे हाथों में आती है और मेरा हाथ तुमारे गाल पर पड़ता है मतलब तुम duty भूल चुके हो अब हार एरिया में दो-दो बीट चौकी बनाओ और जो भी कंप्लेंट आए उस कंप्लेंट को उसी चौकी में बैठ कर निप्टाओ भूले भटके अगर कोई भी केस मुझ तक आया तो तुमारी ये कैप मेरे हाथ में होगी और मेरा दाया हाथ तुमारे गाल पे होगा इस दाइट क्लिया? येस सर तुम्हें शरम नहीं आती है? आपकर तुमने शाब शाब की तो पूलिस का प्लेंट करेंगे तुमने की दुशिक करो अजया कमने देख जाल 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 ये भाई ये चल दिकल यास यार खुंते की बट लगा दी बहाद चल दी अरे जगा गनेश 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 उसकी जगा तो उसका गाड़ी भारे पड़ रहा है अरे उसके पास कितनी गाड़ी अरे अगर देखा जाए तो गनेश के पास तो सिर्फ एकी गाड़ी है बाकी गाड़ियां तो उसके छे लोकी है इस गाड़ी ने हमारा जीना हराम किया है चल उसी गाड़ी का उठाते हैं देख इस बर तेरे लिए क्या गिफ्ट लाया हूँ ये गणेश की गाड़ी है बाजार में इसकी बहुत कीमत है इस हाधी को खुले मार्केट में नहीं बेच सकते इसलिए मैं इसे यहाँ लाया हूँ चल इसकी सही कीमत लगा पचासाजार दूगा ये तो बहुत कम है पचासाजार पंगार नहीं है अरे ये इसके लिए बहुत जादा यार चले काम कर तु खुश रहे और इसके मुझे सिर्फ एक लाख रुपे दे दे अरे इस गाड़ी के एक लाख रुपे कौम देगा मैं दूँगा इस गणेश की कीमत देने वाला अब तक इस दुनिया में पैदा नहीं हुआ चाहे वो ज़ादा हो या फिर कम हो अपनी कीमत ये खुद ही तै करता है बाजार में मेरी कीमत क्या है ये लोग मुझसे ज़्यादा जानते हैं तुम लोगो कितना चाहिए बोलो होलसेल में लेना चाओगे या रीटेल में लेना चाओगे तुम लोग डिसाइड कर लो शूट करूँगा इसके लिए डर गे क्या अज तुम लोगों का टाइम अच्छा है अपनी की गई गलतियों की माफी मांगेंगे तो जीने का एक चांस मिलेगा या तो फिर तुम लोगों की बॉड़ी पोस्ट मॉटम के लिए भेजनी पड़ेगी ए पंटर इस गाड़ी को जहां से लायो ना इज़त के साथ उसे वापस वही पहुचा दो ठीक है सर आगे हैं नमस्ते सर आज के बाद हर मंगलवार को गनेश जी के मंदिर जाओंगा सर इसकी चाब ही तो मेरे पास है सर यह डूपलिकेट है दंदे में करना पड़ता है सर यह मेरी तरफ सापको गिफ्ट है बाकि सब लोग का है बले अधर यहां जितने लोग है इंड में से किस-किस का क्या क्या गया है हमें नहीं पता चाहे वो छोटा हो या पर बड़ा या फिर कोई समान हो या कोई चीज हो या कोई गाड़ी हो अपनी चीज को पैचानो और साइन करके यहाँ से चलते बनो सुनो, जो लोग अपने वादे के कायम होते हैं, वो मुझे बहुत अच्छे लगते हैं तुम लोगों को अरेस्ट करके सजा दूँ ये मैं नहीं चाहता क्योंकि ये मेरा स्टाइल नहीं है सुधरने वाले इंसान को भगवान भी सुधरने का एक मौका जरूर देता है उसी तरह मैं भी तुम लोगों को एक मौका दे रहा हूँ वक्त निकलने से पहले सुधर जाओ प्लीज आप जरा हिंदी में बोलेंगे आईपेस ओफिसरों इंग्लिश नहीं आती आपने सच कहा सर मैं यहाँ पैदा हुआ बड़ा हुआ जीर आऊ और मरूंगा भी यहीं पर हमें पालती है खिलाती पिलाती है जनता उसका सुखदुख हमें पता चलता है हिंदी भाशा में दूसरे देशों के लोग सिर्फ अपनी भाशा में बात करते हैं और हम शर्माते हैं दूसरों की भाशा में बोलने की क्या जरूरत है सर आईपेस बनने के बाद इंग्लिश आनी ही चाहिए ऐसा कोई रूल तो नहीं है न जनता ने खुद अपने हाथों से मुझे इस कुर्सी पर बिठाया है और मैं उनका विश्वास कभी नहीं तूड़ता सर छोटा हो या बड़ा जो अच्छा काम करेगा उसकी पीट थप थपाओ ऐसा बुज़ूर्गों का कहना है सर जैन सर उस दिन तो बहुत लिमिट लिमिट की बात कर रहा था आज किसके लिमिट में आया है पता है पता है सर अगर तुझे पता था तो मेरी लिमिट में क्यों आया यहाँ पर्मिशन लेकर आने के लिए यह कोई टीपू का सामराज नहीं और ना ही तू कोई सुल्तान है, मैं यहां का सुल्तान हूं, मेरे एरिया के अंदर घुषने के लिए या बाहर जाने के लिए कुत्ते को भी पर्मिशन लेना पड़ेगा, यह युनिवर्सिटी कैमपस है जानता है ना तू, पढ़ना लिखना आता है तुझे, तो क्या लिख सर, उस दिन उस ट्रक ड्राइवर ने इसी का नाम बताया था ना, हाँ सर, यह वही है, तेरा नाम क्या है रहे, महाविलेश, काउन सा प्लेस, महाविलेश, हाँ वही सर, वो केस इसके नाम पर डालके, एफ़ायर दर्च करो, हाँ, किस दिखाना दर है, चल, यह चल, यह यह बर्थड़े है भाई, वो तो ठीक है, लेकिन यह लोग कौन है, यह लोग उसके फैंस है, फैंस है, वो कोई फिल्म स्टार है क्या, उसने इन लोगों का भला किया है, पॉलेटिशन्स की बीड ओरिजनल होती है, डुब्लिकेट यह नहीं बता, लेकिन इस गनेश के फैंस स आज मैं तुम्हें दिल से मबारक बात दे रहा हूं, पहली बार मिले थे तब भी मैंने दिया था, लेकिन उस दिन तुमने इंकार कर दिया था, उपर से एटिटूड दिखाया था, खैर मैं तुमसे कुछ परसनल बातें करने आया हूं, इन सब को यहां से जाने को कहूं, देखो, हम जैसे बड़े लोगों का अशिरवाद रहा, तो उम्र लंबी होती है, यही बात तुम्हें समझाने की कई बार कोशिश की, लेकिन तुम समझते ही नहीं हो, यह मेरा एटिट्यूड है, लोग इस स्टाइल कहते हैं, तुम्हारी बॉड़ी में गर्मी कुछ जादा मेरे खून में उससे कहीं ज्यादा है, आने के वज़े बताओ, सुनो, अपनी बीवी के बिना तो मैं रह सकता हूँ, लेकिन अपने लड़कों के बिना नहीं रह सकता, छोड़ दो मेरे लड़कों को, उन्हें छोड़ नहीं सकता, वकिल बाबू, पेपर दिखाओ, वाले, अब चल बारा, बाई, बहुत मारा है बाई, यह फुलो की माला की भी अजब कहानी है, बड़े पर भी मिलती और अर्थी पर भी, पैंस ने पहनाये, उम्र लंबी होगी, याद रखो, मुझे हार पहनाना भी आता और छीनना भी आता है, हार तो छीन सकते हो, लेकिन उम्र नहीं छीन पाओगे, अभी तक टेस्ट या वंडे ही खेले होगे, आज से 2020 और बैटिंग मैं करोंगा, एक साइड की बैटिंग होने के बाद, दूसरे साइड की भी बैटिंग आती है, समझा, तुम में खेल जितने का जुनून, मुझ में खेल जितने का जुनून, जनम द हBURR भाद दे कर फिंग मैं Вас अंस्ति होれ हो यूजशा वी तुम मुझ में माव यूशव चणी बीवी तो पारिशान प्रमनों है सारदां जाना साना फोलिस नसे ऐन्हिसट से पारिशान में आ एक सान्ति की अ्य। पारिशान में क्या हुआ वा वली अगर मैं किसी तरह से दो महिने के अंदर सब इंस्पेक्टर बन कर सो किलमेटर के स्पीड से बाइक दढ़ाते हुए घर के आगे सामने स्किड करा के ब्रेक नहीं लगाई तो मुझे वो बाप नहीं बनाएगी सर मुझे धंकी दे रही है कि वो डिवोस दे देगी यह तो बीवी की पॉलिसी होती है धंकी देना और काम करें लो हुए सर जादा कुछ नहीं सर मुझे सब इंस्पेक्टर बनाने में ज़रा सा हेल्प कर दीजे नहीं सर सब इंस्पेक्टर को कमपल सरी बुलेट चलाने पड़ती है पता है ना बुलेट चला लूँगा ना सर ड्राइविंग स्कूल में जा रहाओ बुलेट भी चलाना सीख लूँगा मेरा जरा सर रेकमेंडेशन कर दीजे ना ये इतना आसान है क्या सेंटर स्टेंड कैसे लगाऊगे एंद कैसे लगाऊँगा कब करोगे सर अरे जाओ ना यार घुछा रहा है सोरी सर नमस्ते साब जी मेरा नाम रामप्पा है साब साब मैं रेलवे स्टेशन पर जाडू लगाता हूं सर पिछले 30 सालों से यही काम कर रहा हूं इसके लिए सरकार मुझे 16,000 रुपे तनखा देती है साब यह सरकार मुझे तनखा इसलिए देती है ताकि मैं स्टेशन को साफ रखूं लेकिन आज टीवी पर आपको कचरा उठाते और जाडू लगाते देखा सर पहली बार ऐसा लगा कि इस समाज का अब भला होगा इसलिए आप से मिलने चला है साब बहुत खुशिकी बात है और कोई काम है क्या साब हर तीसरे महिने की 25 तारिक को यश्वन पूर रेल्वे स्टेशन से एक कंटेनर जाता है सर जिस पर लिखा तो कुछ और होता है लेकिन अंदर रहता है कुछ और ये बात मैंने रेल्वे पुलिस अदकारियों को कई बार बताया सर लेकिन उन्होंने कोई एक्शन नहीं लिया इसलिए मुझे मजबूरन आपके पास आना पड़ा मुझे आपसे बहुत उम्मीद है सर ठीक है सर अब मुझे इजाज़त दीजिए ये लुझे को बढ़र खास driving है ये ये फ'm अटोमेर! अबसोमेर! नटोमेर! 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 कोटने आएफो! कोआने आएफो! यारो गसे कि अ करिवों जारो produce only झारो, फितारो कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ mãzosे कि अ कि अ कि अ कर आख कि अ अ कि अ हिं एय खळाव επाभब करेंगेघ्न सबस्य कundy करेंगे तेर'll करेंगें उनल करेंगे उनल विएगाएएगाएएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगाएगा पैंटे लड़कियों की चिंदा नहीं लेकिन फिक्र है तुन पैसों की वो किसी के हाथ नहीं लगना चाहिए तस, बीस, पचास करोड ले सकता है तू लेकिन बाकी का बैलेंस मेरे पास सेफले पहुँच जाना चाहिए ए कौन तू, किसका पैसा? मेरा! ना तो किसी नोट पे तेरा नाम है, ना इस फोटो चपा है फिर भी वो मेरा है! ये सब मैं गावर्मेंट को हैंड ओर करने जा रहा हूँ अगर हिम्मत है, तो अपना नाम बता कर ले जाए से सर, कई दिनों से खुफिया तरीके से हमारे राज में स्मगलिंग चल रही थी जो गनेश जी की वज़े से आज सामने आई है ये बात पूरे करनाटक पुलिस के लिए गर्व की बात है क्या आप इस ओपरिशन से खुश है? हंड़ परसंट शूर, करनाटक पुलिस का नाम पूरे देश में मश्यूर है और आज गनेश की वज़े से उसमें और चार चान लग गया पूरे डिपार्टमेंट का काम आज गनेश ने अकेले कर दिखा सौरी सर, इसके पीछे एक सरकारी करमचारी का भी हाथ है इस इज़त का सही हगदार वही है वो कौन है सर? टाइम आने पर बता दूँगा इस ओपरेशन में कुल कितनी लड़किया मिली है सर? वो कौन है? कहा की है? आपको कुछ पता है सर? लगबगर तालिस लड़कियों को हमने बचाया है उनके परिवार वालों का पता लगा कर हम उनके हवाले करने का इंतजाम कर रहे है सर इस ओपरेशन में कितना पैसा सीज हुआ है? वो किसका है? और इसके पीछे कौन-कौन है? इसका कुछ पता लगा है? जिसने भी ये काम किया है, उसने दूसरों के नाम का साहरा लिया है, इस ओपरेशन में हमने काफिलों को अरेस्ट किया है, हमारे इन्वेस्टिकेशन जा रही है, जैसे हमें सच्चाई का पता चल जाएगा, हम आपको पता देंगे अगर इन पैसों का कोई हगदार नहीं मिला तो, होम मिनिस्टर से बात करके, मैं प्रेस के सामने जरूर लाओंगा आज के मोखी समाचार, गनेश के कारणामों से इस राज़ की जनता बहुत खुश है, मासूम नाबालिक लड़ियों को बचाया इंस्पेक्टर गनेश ने, साथ ही साथ उनके हाथ लगभग थाईसो करोड की ब्लैक मनी भी लगी है, इस कामियाबी के लिए इंस्पेक्टर गनेश की होम मिनिस्टर जी ने प्रशंसा की है, गनेश जैसे पुलिस ऑफिसर के वज़े से ही डिपार्टमेंट के साथ-साथ हमारे सरकार की भी प्रशंसा हुई है, उमीद है वो अपना काम ऐसे ही करते रहेंगे, I am proud of our करनाट का पुलिस, गनेश के वज़े से ही हमारी स सरकार 270 करोड की ब्लैक मनी सीज करने में काम्याब हुई है, हमारी सरकार ने ये तै किया है कि वो सारा पैसा जनहित के कारियों में लगाएंगे आज मैं बहुत खुश हूँ मिस्टर कनेश, हर रोज निउस पेपर्स, टीवी चैनल्स, मीडिया के लोग हमारे डिपार्टमेंट को बदनाम करते थे, हमारे कामों में घलतियां ढूंडते थे, और तालियों की जगया गालियां मिलती थी, दिस इस दे फास्ट टाइम, और एक जिले में हो, तो हमारे पुलिस का इमेज कुछ और हो जाएगा, I'm very proud of you Mr. Kanesh, thanks a lot sir, एक बात और है, coming January 26, Republic Deco, CM साहब फ्लैग होस्टिंग रेंगे, उस परेट प्रिप्रेशन का काम, मैं तुम्हें और तुम्हारी टीम को सौंपता हूँ, I expect you to do well, sure sir, क्या हुआ sir, कोई प्रॉब्लम, no, no problem, तुम जा सकते हो, okay sir, sir, प्राइड अटेंच्छ्टա। प्राइड वेर्ड़र खुम्हें प्राइड हो जाहिए टीटोर। रेक पुम्हें फन्हें अजर्ट बढ़खवा सकतरे आफ बढ़ख कोन्ह sniff मिर्णें! रड़,ॲोट विर्ट ऐ liabilitys! राइटर!! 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 आप लोगों के आज की परेड बहुत ही शांदार थी जनवरी 26 तारिक को आपका डिसिप्लिन इसी तरह से रहेगा यही उम्मीद है मैंने आपसे एक बात कही थी जब तक शेर के निशानवाली कैप आप लोगों के सर के उपर है आप लोग फर्ज से पीछे नहीं आटोगे आज आप लोगों ने ये साबित किया है ये देखकर मुझे बहुत अच्छा लगा हमारे शेहर की ये पुलीस हमारे पूरे देश में नम्बा वन की जगाले यही मेरी इच्छा है मिस्टर गनेश रिमूव यूर कैप सर्थ तुम सच्चे पुलीस ओफिसर नहीं हो यू आर फेक आईपीएस ओफिसर इन करनाटक रिमूव यूर कैप सुच्सक्छों ते सुच्छ्स पीषस प्सunde अरूु अर्स्ट इम झाल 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 जो वीस घंटे के अंदर गणेश को मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना है इसके लिए केस की फाइल कम्प्लीट होनी चाहिए नमस्ते प्रजा न्यूज में आपका स्वागत है अब मुख्य समाचार रिपप्लिक डे के दिन होने वाली परेड की प्रैक्टिस करते समय परेड ग्राउंड से शहर के पुलिस महा निर्देशक और पुलिस कमिशनर जी ने कई ओफिसर्स के सामने परेड को आयोजित करने वाले होनहार पुलिस ओफिसर गनिश को अरेस्ट किया ये सब को चौकाने वाली बात है और उन्हें क्यों अरेस्ट किया गया है इसका भी खूलसा नहीं हुआ है एक इमांदार पुलिस ओफिसर को अरेस्ट कर लिया गया है ये हमें अभी-अभी वीडियो मेसेच के जरिये पता चला है सच क्या है ये जानने के लिए हमें दुटा के इंतिजार था अब मैं उसे बताऊंगा कि प्रताप काले क्या है ये देखना है कि एक इमानदार पुलिस ऑफिसर गनेश जी के अरेस्ट होने के बाद जनता कैसे रियाक करीगी अरे गनेश जी को एरेस्ट कर लिया गया है मैंने अभी रेडियो में सुना योरानर गनेश नाम का ये शक्स पिसले साथ महिने बारा दिनों से नकली आईपियस बन कर पुलिस डिपार्टमेंट में काम कर रहा है उसने असा क्यों किया ये जानने के लिए आज उसे कोट में हाजर किया गया है मिश्टर अशोक नायक इस बारे में आपको कुछ कहना है पब्लिक प्रोसेक्यूटर ने जैसा कहा ये शक्स मिस्टर गणेश के नाम से हमारे इलाके में नकली IPS बन कर काम कर रहा था हमें CBI से पता चला कि सेंट्रल से अपाइंट किये गए अरजुन की जिगे ये महाशे काम कर रहे थे मिस्टर गणेश आप अपनी सफाई में कुछ कहना चाहेंगे मैं इस वक्त कुछ कहूँ या ना कहूँ सच्चाई एक दिन आपके सामने जरूरा कर रहेगी गणेश के ऐसा करने का उद्देश जानने के लिए मैं कमिशनर को दो दिन का वक्त देता हूँ उसके अंदर तेहकिकात करके पूरी रिपोर्ट के साथ इनेस कोर्ट में हाजिर किया जाए ऐसा ये कोर्ट आदिश थे अपने गणेश जी को अरेस्टो कर लिया लेकिन लोगों को इसका कारण नहीं पता है सर ये एक फेक IPS ओफिसर थे इसलिए अरेस्ट किया गया बड़े देश भकते हैं और स्वतंतरता सेना नी भी दादी का नाम सीता देवम्मा तुम्हारी एजूकेशन? डिग्री होल्डर हूँ लोगों की भलाई करने के लिए बहुत सारे रास्ते हैं खाकी को चुनने की कोई खास वज़े? जब खाकी इस जिसम पे होती है तो सवाल कम और जवाब ज़ाब ज़ादा होते हैं ऐसा तुमने किस उद्देश्य से किया? अगर उद्देश्य गलत होता तो सलाखों के पीछे पहुचने में साथ महीने बारा दिन नहीं लगते ये सब करने से पहले तुमने प्री प्लानिंग की थी? पिछले साल के छे महीने में यही प्लान कर रहा था अब मैं और किसी भी सवाल का जवाब नहीं दूँगा रिकॉर्ड्स रेडी करो ये गरेश नाम का वैक्ती जो फेक IPS बना था वो कौन है? कहा कहा है? उस पता चला सर अभी तहकीकाट चल रही है प्लीज ये भी उसे किस ने भेजा है? उसके यहां आने का उदेश है क्या है? इसके बारे में आपको कुछ पता लगा है? उसके माता पिता नहीं है दादा दादी है जो फ्रीडम फाइटर हैं इंक्वाइरी अभी चल रही है फ्लीज ओके? जानते हो देश को सतंतरता दिलाने के लिए हमने बहुत संघर्ष किये बिटिश वालों ने हमें जेल में डाल दिया फिर भी आखरी तक हम हिम्मत नहीं आरे हमने जो अच्छे काम किये थे उसका फाल मिल रहा है पूरा राज्य जानता है कि मेरा पोता सही काम कर रहा है मैं चाहता हूँ कि ये बात सरकार के साथ निया एले को भी पता चले अब मैं चलता हूँ बच्चों को पढ़ानी का वक्त हो रहा है बच्चों को आप क्या पढ़ाते हैं सर मैं बच्चों को ये सिखाता हूँ कि हमेशा सच्चाही के रास्ते पर चलो कैसे हो छोटे? तुमसे तो अच्छा ही हूँ. और तुम अच्छे ही रहोगे. क्योंकि मैंने ही तुम्हें ससुराल भेजवाया, वहां महमान नवाजी बहुत अच्छी होगी. तुम्हें तो ये बात पता ही होगा, कि बली देने से पहले, उसे हार पहना कर खिलाया फिलाया जाता है. उसी की प्रैक्टिस कर रहा हूँ. क्या है कि तेरा एटिटूड मेरे लिए सरधर्द बन गया था? इस पताप काले का सरधर्द. ये करनाटका गौर्णमेंट मेरी जेप में है, फिर मुझसे जादा उबाल तुझ में कैसे है? मैंने पहले ही बताया था, वो हमारे खून में है. ब्रट टेश्ट करवाले, उसमें वो अब नहीं मिलेगा. मुझे उसकी जरूरत नहीं. चाहे आज हो या चाहे आने वाला कल क्यों नहों, तुझे मिट्टी में मिलाने के ताकत इस कलेजे में हमेशा रहेगी. सलाखों के पीछे रहकर इस कलेजे की ताकत का क्या करेगा तू? अगर सच मुझ मर्द का बच्चा है, तो तू बाहर निकल और मुझे अंदर करवा. तुम कितने दिनों तक बाहर रहोगे? खाकी पहना हुआ शेर सलाखों के पीछे, और मदमस्त हाती बेडियों में अच्छे लगते हैं, छोटे. खाकी पहने हुए शेर को बाहर निकलने का एक ही रास्ता होता है, लेकिन मदमस्त हाती को कई ही रास्ते होते हैं, आराम से निकल आता है. मेरा इंतजार करना, जल्दी मिलूँगा. नेश्की जएपर लिएपर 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 है. कैसी हो इंजिनियर मेडम, क्या हाल है? मैं ठीक हूँ. तुम कैसे हो? वैसा ही हूँ. तुम बताव जब से तुम दूर गए हो कुछ भी अच्छा नहीं लगता ये सब क्या हो गया तुम्हारा दिमाग ना सच में खराब हो गया इतना सब होने के बाद भी तुम मुझसे प्यार करती हो मैंने तुम से इसलिए मोहबत नहीं की कि तुम एक IPS ऑफिसर हो जब तुमने अपनी ड्यूटी जॉइन की उस वक्ट जिस लड़की का आक्सिडन्ट हुआ था उसे ओ नेगेटिव बलड की जरूरत थी तब तुमने उसे बलड दिया था कुछ याद आया वो लड़की और कोई नहीं मैं हूँ तुम्हें बता है लड़कीयों के दिल के करीब बहुत कम ही लोग आ पाते हैं जैसे कि उसके माँ-बाब क्योंकि उनके साथ वो सुरक्षित महसूस करती है और ऐसा ही मैंने महसूस किया सिर्फ तुम्हारे साथ उसके बाद मैंने तुम्हारे अलावा किसी की बारे में नहीं सुचा अब तो मेरी बस यही खौईश है कि मैं पूरी जिन्दगी बस तुम्हारे साथ पिताऊं तुम चाहो या ना चाहो मैं तुम्हें हमेशा चाहती रहूंगी तुम्हें पसंद आये या ना आये अब ये दिल सिर्फ सिर्फ तुम्हारे लिए जानते हैं आप लोग जो गड़ें का साथ देने के लिए रास्ते पर उतर आये हैं उसकी वज़े क्या है वो एकिमंदार जामास पुलिस ऑफिसर है सर क्या तुम्हें लगता है कि गनेश जी सही थे अगर उनके दिल में खोट होती तो वो जनता की भलाई का काम कभी नहीं करत ये सब उनके खिलाब साजिश है दादी दादा कैसे आप लोग तुम कैसे हो बेटा मुझे क्या होगा दादी फर्स क्लास हूँ यहाँ पर जूट मत बोल बेटा यहां सचे लोगों की कीमत नहीं है इसी बात का अफसोस होता है पता नहीं इस देश का क्या होगा इस देश के अच्छे लोगों को रखने के लिए ही ये जिगे बनी है सीधा समझ रही हो ना जितने भी अच्छे लोग यहां से बाहर निकले हैं सब लोगोंने दिहास रचाए हमारा बेटा भी रचेगा तुमने जो राह चुनी है उससे कभी मत हटना बेटा वादा करो गनेश ने कानून के साथ साथ, गवर्मेन के साथ भी बहुत बड़ा धोखा किया है इसलिए उसका रहा होना ना मुमकिन है सर आपकी क्या रहे है सच है कि उसने जो कुछ भी क्या लोगों की नजर में साइए लेकिन कानून की नजर में वो सारासर बलत है कृष्ण मूर्ती सर आप कानून अच्छी तरह से समझते हैं आप इस बारे में क्या कहेंगे इस केस में जो तहकीका दिवारों के अंदर हो रही है वो इस तरह से ना होकर जनता के सामने जनता की आदालत में होनी चाहिए और अगर ऐसा हुआ तो मुझे विश्वास है कि गनेश बेगुना साबित होगा जैसा अभी अभी कृष्ण मूर्ती जे ने कहा वैसे ही ये केस जनता की अदालत में लाई जाए तो गनेश के छूटे की संभावना है इसमें जनता एहम किरदार निभाईगी जनता की मांग है कि गनेश का फैसला उनके सामने हो इस बात को लेके लोग सड़कों प्रूतर आए हैं वो चाहते हैं कि उनका फैसला चारदिवारी के भीतर ना होकरके उनके सामने किया जाए इस तरह सहर के के हिस्तों में मजदूर लोग ऑटो ट्राइवर्स किसान गनेश के सपोर्ट में खूल कर सामने आ गए जब तक गनेश को इंसाफ नहीं मिलता अंदोलन जारी रहेगा इस सरकार कोहार मानने ही पड़ेगी गनेश को इंसाफ मिलने तक हम नहीं मानेंगे नहीं मानेंगे नहीं मानेंगे इस बारे बाप कुछ कहना चाहते हैं इन लोगों की चाहत और इजज़त के लिए मैं इन सब का आभारी हूँ मेरी सबसे एक रिक्वेस्ट है आप मेंसे कोई भी कानून मत तोड़े शान्ती बनाए रखे मैं बहुत जल्द बाहर आ जाऊंगा जन्ता की मांग के मुताबिक गनेश के केस का फैसला जन्ता की अदालत में हो क्या आप इस बात को मानेंगे उसने काम अच्छे किया है यह आप कैसे कह सकते है सर सरकार के साथ पुलिस के साथ उसने चीटिंग की है अगर गॉर्मेंट ऐसे लोगों को सपोर्ट करेगी तो इस देश में नजाने कितने गनेश पैदा हो जाएंगे सर जेस तरह से ये लोग कह रहे हैं जनेश उतना बुरा इंसान नहीं है सर सच तो यह है कि उसने कुछ भी नहीं किया उसने बस जनता की भलाई की है इसलिए हमें उसके साथ इंसाफ करना चाहिए क्या इंसाफ करें? कोई भी अपनी मनवर्जी कर सकता है क्या? अगर देश को ऐसे ही चलना है तो फिर पढ़ाई लिखाएगी क्या जरूरत है? कानून विवस्ता की क्या जरूरत है? देखिए आप लोग आपस में आकर यहां लड़े इसलिए हमने ये मिटिंग नहीं बुलाई है बताइए कि सम्मिधान में ऐसा कोई नियम है जिससे हम इस केस को जनता के सामने सॉल्फ करें सर, कानून बनी है जनता की भलाई के लिए और उसी काम के लिए ही ये सारे आदालत बने हैं ये बात जनता भी जानती है और हम भी ये जानते हैं कि कोट का चेहरी के चकर से कुछ नहीं मिलता जब किसी case का फैसला नयायले नहीं कर पाती, ऐसे में उस case को जनता की अदालत में ले जाकर फैसला किया जा सकता है, ऐसा हमारे संविधान में लिखा हुआ है सर. Mr. Chandr Shaika, सर जल से जल जाकर आप जनता की अदालत की वेवस्था करो. जए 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 लुड़े जएगाची मिस्टर गणेश, हमारे राजजी की जनता चाहती है कि आपकेस केस का फैसला यहीं जनता केस सामने किया जाए अब केस को लड़ने के लिए तुम्हारे पास कोई लोयर है क्या? मेरा कोई लोयर नहीं है सर, जो भी सवाल पूछेंगे, मैं खुद उसका जवाब दूँगा, मेरी तरफ से यह जनता है सर ओके, प्रोसीड मिस्टर गनेश, IPS हमारे देश का एक नामचीन पद है, उस पद की गरिमा को तुमने कलंकित किया है, यह काम तुम्हार आकेले का नहीं हो सकता, बताओ इसके पीछे और कौन-कौन लोग है मैं जो कुछ बे करता हूँ, अपने बल पर करता हूँ इतना बड़ा कदम तुम अकेले कैसे उठा सकते हो उसके एक खास वजए सर, छे महीने पहले फर्स जुलाई को करनाटक सरकार के पुलिस डिपार्टमेंट में एक IPS की जगे खाली थी उसके लिए एक अच्छो ऑफिसर अपॉइंट करवाई है, ऐसे केंदर सरकार ने लिखा था ये बात न्यूस पेपर में भी आई थी फिर उसी महीने के बारा तारीक को केंदर सरकार ने करनाटक पुलिस आईजी को एक फैक्स भेजा उसमें ये लिखा था कि उन्होंने मिस्टर गणेश को सिलेक्ट कर लिया है आप चाहो तो उसे प्रोसीजर के हिसाब से अपॉइंट ना करके डायरेक्ट अपॉइंट करके ड्यूटी जॉइन करवा सकते हैं ऐसा उसमें लिखा था दुख की बात यह है सर कि वो फैक्स केंद्र सरकार से नहीं कमिशनर की बगल वाली रूम से आया था भेजने वाले का नाम था रामपपा FDC साथ महीने पहले रिटायर हो चुके थे दो महीने पहले देहांद भी हो चुका पुलिस डिपार्टमेंट को आया हुआ वो फैक्स ओरिजनल है या डूपलिकेट है यह पता लगाने के लिए साथ महीने बारा दिन लगे हैं तो सोचिए उन्हें जन्ता को इंसाफ दिलाने में कितने साल लगेंगे जन्ता की भलाई का सपना लेकर दिन रात पढ़ाई करके I.S. I.P.S. किये हुए बेशुमार लोग हैं गान्दी जी ने हमारे देश का भला किया लेकिन वो तो I.S. नहीं थे सुबाश शन्रबोस भगत सिंग ने भी देश का भला किया था वो भी I.P.S. नहीं थे उस वक्ट जो उन्होंने किया वो सही था आज जो मैं कर रहा हूँ वो सही है अगर जो मैंने किया वो गलत है तो जो उन्होंने किया वो गलत था देश का भला करने के लिए पढ़ाई लिखाई की जरूरत नहीं है सर बस सचे दिल की जरूरत है मिस्टर गनेश लोगों का भला करने के लिए और भी बहुत से रास्ते हैं फिर भी तुमने पुलिस डिपार्टमेंट का ही रास्ता क्यों चुना इसलिए कानून की नजर में तुमें एक गुनेगार बनकर खड़े हो मैं किसान का बेटा हूँ सर मेरे दादा एक स्वतंतरता सेना नहीं है हमारा पूरा खांदान खेती करता है दुख में हो या सुख में हो हम इस धर्ती मा की पूझा करते हैं सर किसानू को कर्ज दिलवानी के लिए मैं अगरिकल्चर मिनिस्टर से मिला था इस साल की बजट में 14,170 करोड का अलग से बजट रखा गया है तुम लोगों में से 8-10 जन मिलकर गणेश के साथ बैंगलोर जाकर आओ सरकार का काम तो सब जानते ही हो कर्जा मिलने में थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है गणा जी, बदकिस्मती से नहीं मिला तो नहीं मिलने पर क्या कदम उठाने है ये मेरे गणेश को पता है बेटा समझ गया दादा जी शहर जाकर इनका काम निप्टा कर आओं यही न हो जाएगा तुम इसकी ऐसी आरती उतार रही हो जैसे जंग के मैदान में जंग लढने जा रहा है ये सिफ शहर जा रहा हो वापस भी आएगा मस्का क्यूं मार रही हो आरती इसलिए उतार रही हूँ क्योंकि मुझे इसकी बहुत फिकर है मुझे डर है कि शहर में किसी लड़की की बुरी नज है मेरे भाईया पर ना पड़िए। सही तो कह रही है। स्टॉप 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 तुम्हे याद है ना भाईया। पिंदी बालिया चूडिया इतना ही ना। मेरे प्यारे भाईया भूल तो नहीं चाहेंगे ना। मेरे मदद करती हो ना टाइम पर खाना देती हो बस धिमांड करती रहती हो। क्यूंकि मैं आपके एक लौती बहन हूँ। सुनो चुटकी, अगर मैं तुम्हारे लिए नहीं लाऊंगा तो मुझे ही खुशी नहीं मिलेगी। सुनबे मोटे, खेत में पानी छोड़े हुए दो दिन हो गए हैं। इससे साथ में ले जाना और काम पूरा कर लेना। तो फिर चलू मैं। किसानों को कर्स दिलवाने के काम से मैं बैंगलोर गया था। जैसा मैंने कहा था, मेरी बहन और प्रकाश दोनों खेत में पानी चोड़ने के लिए गये। उस दिन मैंने ही वो काम उने सौपा था। मेरी प्यारी बहन हमेशा खुश रहे यही सोच कर मैं उसे कभी कोई काम नहीं बोलता था। बता नहीं उस दिन मैंने ऐसा क्यों कहा ये मेरी जिन्दगी की सबसे बड़ी खलती थी चारू, चारू मजा करने का वक्त नहीं है चारू, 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 चारू चारू कहा हो तुम चारू चारू रहा चली गई तुम चारू चारू, चारू, चारू क्या हो तुझे? वो कहा गई, उसके साथ क्या हुआ होगा ये सोचने तक सब कुछ खत्म हो गया था हमारे खित में काम करने वाले लोगों नहीं उसकी इज़त लूटी थी कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि क्या किया जाए सिर्फ एक ही रास्ता दिख रहा था इसलिए दादा, दादी और प्रकाश चारू को लेकर कंपलेंट लिखाने के लिए पुलीस टेशन गए क्या कंपलेंट है? कुछ पापियोंने मेरी पोदी के साथ अत्याचार किया है अत्याचा, मतलब रेप ऐसा क्या? कितने लोग थे बताओ? च्छे लोग थे, सर छे लोग थे? तुने देखा गया? नहीं, सर तुने? नहीं बड़िया तुने? नहीं मतलब, किसी ने नहीं देखा क्या नाम है तेरा? चारू चारू तुझे देखके तो चड़ती नहीं है दारू कहाँ कहाँ शुआ उन्होंने? पैरों को शुआ क्या? कमर पे, देखकर लगता है कि गालों पे पप्पी लिये है या और कहीं भी, जो भी है सही सही बताना पड़ेगा तुम पुलिस वाले हो या दलाल? इन सवालों का क्या मतलब है? डीटेल्स बढ़ाओ यह ऐसे क्या देख रही है बता, कितने लोगोंने हाथ पकड़े कितनूने पेर पकड़े दोने हाथ पकड़े थे और दोने पेर और वो पांचों ने? समझ गया, समझ गया मतलब उन पांचों ने मिलकर ही? कहाँ जखमी की है? सब कुछ बताने के बाद भी उस इंस्पेक्टर ने कंप्लेंट लिखने से इंकार कर दिया और सब को वहां से लोटा दिया फिर जब दूसरे दिन वह वहां गए तो फिर से वही सवाल किया कि सब कुछ डीटेल में बताओ ए चोडि तेरे साथ जो भी हुआ, उसकी पूरी कहानी फिर से बता, चल दो लोगे ने हाथ पकड़े थे और दो लोगे ने पैर पकड़े थे उसके बाद पाच्चों ने बारी-बारी से मेरे साथ अत्याचार किये मेरे पूरी कपड़े भाड़ दिये इतना ही नहीं मैं जब चिलाने देगी तो मुझे दम की दे दिये उससे का पूरी कहानी फिर से सुनने के बाद उसने कहा कि शाम को आओ फिर वो लोग शाम को पूरे मुझे कुछ याद नहीं तुमने क्या कहा था मैं सब भूल गया फिर से खुल कर बताओ दो लोग ने मेरे हाथ पक्ड़े थे और दो लोग ने पैर पक्ड़े थे जरा सूचे एक लड़की के साथ जो अत्याचार हुआ वो अपने माबाप या भाई बहनों से कहते समय जिजकती है ऐसे में हमारी रक्षा करने वाले पुलिसी इस तरह बार-बार पूछने लगे तो क्या मतलब है सर फिर भी उसने बता रहा है फिर शाम को ऑफिसर ने आज राइटर नहीं कहके उसे लोटा दिया और कंप्लेंट लेने से इंकार कर दिया वो ये बे इज़ती बरदाश नहीं कर पाई उसने फांसी लगा कर अपनी चान दे थी बचपन से जिसे अपनी बहन माना उसे खोकर कौन सा भाई चुप रहेगा सर अब इसे क्या हो गया कुछ नहीं हुए सर दखिए मेरी बहन अराम से सोई है सर इस हाथ से मारके कोहानी सुनाने के जीद करती थी सर आज वहाथ शान्त हो गया है सर आपको जानना था नहीं साथ को कितने लोगों ने पकड़ा है फिर सब पूछे ना जवाब देगी सर जब यह चलती थी थी इसके पाहिल की आवाज हमेर से मुझे सुनाई देती थी आप सुनाई देती हैं सर एक दम से शान्त हो गई है आपको जानना था नहीं सर कितने लोगों ने पैर पकड़ा था पूछे नहीं सर पूछे नहीं जवाब देगी शारू जब इनकी बीवी करने अफ होगा इनकी बहें करने फोगा उन से भिए एले पूछेंगे घैसे तुम से पूछहें तह चारू सर, हम जैसे छोटे लोगों से आपको क्या मतलब सर आप हमारे रखवाले थोड़ी है सर पूछें सर आप सवाल पूछें सर चारू बताए कि पूछेंने सर सर पूछेंना पूछ को नहीं रहा हां कुणगा हो गया कमीने मैं खामोश हूँ इसका मतलब तु कुछ भी बोलेगा इतना कुछ सा रहा है मुझे मारेगा तु यहले पकड़ मर मर मुझे मर मुझे मैं सिर्फ दो दिन के लिए बाहर गया था और जो मैं सपने में भी नहीं सोच सकता था वो सब कुछ हो चुका था मेरे कंधे से कंधा मिला कर चलने वाला मेरा दोस्त और अपने हाथों से खाना खिलाने वाली मेरी चांद से प्यारी बेहन दोनों को मैं हमेशा के लिए खो चुका था चल बेटा अब कितनी देर यहां खड़ा रहेगा यह सिर्फ हमारी समस्या नहीं है पूरे देश की समस्या है पुलिस का मतलब यह नहीं है कि अपने कंधे पर वो स्टार पर स्टार बढ़ाता रहे उन्हें उनका फर्ज याद दिलाना होगा जानते हो हमारा देश इतना कमजोर नहीं था अगर सारे इमानदारी से अपनी ड्यूटी करें तो देश की सबसे बड़ी ताकत बन सकती है हमारी पुलिस लेकिन आज जन्ता पुलिस के पास अपने शिकायत ले जाने से ढरती है क्योंकि पुलिस टेशन को पैसा कमाने का अड़ा बना दिया गया है सारी विवस्था चर्मरा गई है तेरे बहन के साथ हुए अत्याचार को उन लोगों ने उसके मुझे बाहर बाहर बुलवया तो वो बिचारी आत्मत्या नहीं करती तो क्या करती रेप कैसे हुआ, किस किस ने छुआ, रेप ही थाना वो ऐसे वैसे उल्टे सीधे सवाल पूछे गए कहा कि कोर्ट में जाएंगे तो इंसाफ मिलने में सालो लग जाएंगे केसी नहीं बन पाया ब्रस्टा चार में बिके हुए आफिसर ने कोई कारिवाई नहीं की पुलिस का नाम सुनकर हमें गर्व होना चाहिए उसकी जगे हम उन्हें गालियां देते हैं उनसे डर लगने लगा है लेकिन मुझे विश्वास है अगर पुलिस अपना फर्ज निभाए बेमानी ना करें इमानदारी से काम करें तो ये सारी समस्या खत्म हो जाएगी दादा जी की बात सुनने के बाद मुझ पर एक जनून सा सवार हो गया यूर अनर बताईए क्या मैं गलत हूँ क्या वो पुलीस इंस्पेक्टर सही था अगर होता तो मेरे दोस्त और मेरी बहन को इंसाफ मिलता ये सिर्फ हमारे शेयर की समस्या नहीं है हर जिले में हर एक राज्य में यहां तक के पूरे देश में हैं समस्या है तिन बदिन रेप का नंगा नाच बढ़ता ही जा रहा है कोई कमी नहीं हो रही है अगर यह ऐसा ही चलता रहा तो हो गया देश का उद्धार अगर आप सब को लग रहा है कि मैंने जो किया वो गलत किया है तो आप जो भी सजा देंगे वो मुझे मन्जूर होगी फैसले पर विचार करने से पहले हम चाहते हैं कि हम जनता की बात भी सुनें सर जी मेरा नाम है रामा सौमी हम जिस भगवान की रोज पूजा करते हैं उनहीं के अवतार है ये हमारे गनES जी आज इस शहर में हर आटोवल आपने परिवार के साथ दो वक्त की रोटी खाकर सुख की जिंदगी जी रहा है ये सब गनES साप की महरवानी है सारे गुंटे शहर से बाहर हुए वो सब इनी के कारण हुआ कितने सारे सरकारी यदिकारी परिक्षा देकर पास हो जाते हैं सिर्फ यही एक अच्छा काम करते हैं पर उसके बाद सारे गलत काम करते हैं लेकिन हमारे गनेश तहप परिक्षा दिये बगएर IPS बने ये गलत काम किया लेकिन जो भी काम किया वो बहुत अच्छा किया गनेश अंकल बहुत अच्छे है उन्हें सजामत दीजे प्लीज जनता की अदालत में जनता के बयान पर घौर करने के बाद ये अदालत इस नतीजे पर पहुची है कि पुलिस वालों ने गनेश और उसके परिवार के साथ जिस तरह से बेशर्मी की हत पार करके बरताव किया है उसी की वज़े से गनेश नकली पुलिस ऑफिसर बनने के लिए मजबूर हुआ ताकि सरकार की कम्यों को इस न्यायले के सामने ला सके इसे ने जो भी किया उसके पीछे जिम्यदार है पुलिस वालों का कठोर बरताव जनता के फैंसले से ज़्यादा इस देश का समविदान और कानून मायने रखता है इसलिए गडेश को एक लाख रुपे का जुर्माना और इसके साथ साथ एक महिने जेल में रहने की सजा सुनाती है पत गया शोर सारी नगरी रे सारी नगरी रे आया भी रज का बाका सम्हाल तेरी गगरी रे चेयर का पावर गया टेबल का पावर गया डंडे का पावर गया लेकिन मेरा पावर तो वैसे का वैसे ही रहा अहां? ओ! टोपी! शेर वाली टोपी जब तक तुम लोगों के सर पर रहे, तब तक तुम लोगों में गुरूर है. टोपी उतरते ही तुम लोगों को मेरे कहर से कोई नी बचा सकता है, यहां तक कि अमराज भी नहीं. क्या डायलोग मारा? जिनके सर पर टोपी है, वो सामने आओ और टोपी उतरो. अरे बाहु बली, कहते हैं इस टोपी में बहुत पावर है, लेकिन मुझे क्यों नहीं दिख रहा? पापा ने मुझे जो नाम दिया था, वो ही हमेशा मेरी बाइक पर भी रहते हैं. रच से हवा का रुख बदलता है, और जब गणेश आता है तब तुफान आता, अरे क्या है यार? लड़कियां अपने माथे की बिंद्या समझ कर मेरी इज़त करती हैं, और तुने उन लड़कियों को छुआ, तो तेरा विनाश में, अरे रेक, कौने, कौने? जनता का दिया स्टार मेरे माथे पर है, यह तो सिर्फ उसका रिफ्लेक्शन है, अरे स्टार चांद के कारण चमकता है, मैं तो सूरज जला दूँगा, जिस पर फैंस की दूआ हो, उसकी उम्रे लंबी हो जाती है, अरे मैं उम्र कम करने की हिम्मत रखता हूँ, मेरी पाव और कुछ जाधा हो गया, यह पावर लेकर वो मुझसे टकराने आया था, कहा गया वो, अगर इस टोपी को पर्मानेंट अपने सर पे रखना चाहते हो, तो मेरा कहा मानना पड़ेगा, रेजी आए, रेजी आए! नमस्ते चुटे मालिक नमस्ते बेटा जब तु जेल से छूट कर आएगा सोचा था तु मुझे चामुन डेश्वरी मंदिर ले जाएगा ना ठीक है दाद यहां पर गाड़ी क्यों रोक दी दादा जी यहां का जो खाना है न वो बहुत ही लजीज है चलिए खा लेते हैं दादी मैंने बहुत सारी फिल्में देखी हैं लेकिन आप दोनों के जेसी जोड़ी आज तक नहीं देखी अच्छा आप दोनों आराम से खाना खाईए मैं बस पांच मिनिट में आता हूँ बस यू गया और यू आया कहाँ है वो यहीं आया था न कहाँ है हँग जर पेस्टेंज़ माते ही एक लटी एए इंजभ कर दो इंज़ हुश़ हुआ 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 है राहूँ में नाहूँ मेंinform behavior के लिए। झाल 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 क्यों बुलबुल इतने लोग भेजने पर भी ये जिन्दा बच के आ गया इस बात पर अफसोस हो रहा है वो गया है न बच्चू एक के आगे जिरो लगाओ तो वो एक ही रहता है लेकिन एक के पीछे जिरो लगाओ तो दस बन जाता है मुझे पीछे जिरो लगाने की आदत है मैं आगे जिरो नहीं लगाता क्योंकि मेरी मा ने मुझे बताया कि पहला नंबर वही है जो जिरो को पीछे रखता है ये तो तू भी अच्छी तरह जानता है कि जिरो और वन नंबर में जमीन और आसमान का फर्क होता है इसलिए लगा है। ताप काले का सामना करने वाला कभी जिन्दा नहीं रहता। नमस्ते शर, तुम यहां क्या कर रहे हो वली ? सर आपके जाने के बाद काले और उसके लोगों ने शहर को तबाह कर दिया, कोई कानून नहीं मानता. यह सब लोग उससे परिशान हैं सर. हमारी भलाई के लिए हमारे शेहर में आकर आपने जो कुछ भी किया था आपके जाते ही सब मिटी में मिल गया सर आपने जो हमें ट्रांसपोर्ट बिजनस का लाइसेंस दिलवाया था उससे रद करके हमें नौकरी करने पर मजबूर कर दिया जी है सर इनकी हर एक बात सच है सर आप लोग मुझसे क्या चाते हैं आप सच में IPS ऑफिसर बन जाएए अच्छा लगा आपको देखकर लेकिन उस पद को पाना असान नहीं है बेटा IPS एक्जाम पास करना पड़ता है तो गणेश साब IPS एक्जाम पास नहीं कर सकते बहुत मुश्किल है क्या मुश्किल है सर एक साथवी क्लास में पढ़ने वाले लड़का बहुत बिर्लियंट था मदरास इनविरसिटी से उसने एमेक एक्जाम दिया और चौकाने वाली बात है कि वो पास भी हो गया गुजरात इनविरसिटी में दस भी कलरका MBBS क्लियर कर सकता है वो भी आवल नमबरों से तो फिर आप ही बताइए आप अकर IPS का एक्जाम देंगे तो पास क्यों नहीं हो सकते है सर तो फिर हम सब बैंगलूर जाकर मुखी मंत्री जी के जनता दर्वार कारिक्रम में हमारे मन की बात उनके सामने खुल कर रखेंगे और कहेंगे कि गणेस साब को फिर से वो पोस्ट दे दिया जाए आप करी रहेंगे सर, किसने किन किर राज्यों में किस तरह से परिक्षा दी और उन्हें पर्मिशन कैसे मिली उसकी सारी डिटेल्स इसके अंदर है सर इसे पढ़ने के बाद ही फैसला दीजे सर बिल्कुल सर, राजिपाल के सिफारिश के साथ राष्टपती तक अगर यह पहुँच गया तो गनेश IPS का एक्जाम दे सकता है राष्टपती जी को दे हुए एप्लिकेशन का क्या हुआ सर, क्या गनेश IPS बनेगा? हमारी राजि के जन्ता ने गनेश को लाने के लिए जो कोशिशे की और उस पर जो विश्वास जताया और आज हमारे राजिक की जो कानून व्यवस्ता है उससे भी ध्यान में रखते हुए गनेश को IPS का एक्जाम देने के लिए राश्पती जी का पर्मिशन मिल गए नमस्ते सब्सक्राइब, मुझे तुम लोगों की नमस्ते नहीं चाहिए, बैड़ जाओ ए मुख्यमंत्री, कैसे करोगे या मुझे नहीं पता, लेकिन वो गनेश किसी भी सुरोत में IPS नहीं बनना चाहिए जनता का किया हुआ फैसला है तुम्हें इस कुरसी पर बैठाने का फैसला मेरा था, जनता का नहीं अगर इस कुरसी पर पर्मानेंट रहना है, तो जनता की बात छोड़कर मेरी बात माननी पड़ेगी क्या मतलब? जिस तरह तुमने मीडिया के सामने कहा था कि गनेश को IPS का एक्जाम देने की परमीशन मिल गई है फिर मीडिया के सामने जाकर क्याना है कि तुमसे घलती हो गई है तुम्हारी बातों में आकर अगर गनेश को एक्जाम देने से रोका तो मेरी ही कुरसी नहीं हमारी कर्मेंट ही तूट जाएगी अगर परमीशन दे दिया, तो मैं सरकार गिरा दूगा परमीशन दिया, तो तुम गिराओगे परमीशन मैं दे ही देता हूँ, देखता हूँ कौन क्या करता है इसका मतलब गनेश एक्जाम दे कर ही रहेगा येस तुम्हारा चन्द लोगों की भलाई के लिए हुआ है तुम्हारा बुरा हो ही नहीं सकता ये परिक्षा तुम हर हाल में पास करोगे जरूर। तेश के लिए जान देने वाला सिपाही भूमी की ही रक्षा करता है और ऐसे लोगों का साथ भगवान कभी नहीं छोड़ते तुम्हें काम्याबी मिले ये लोग शुक्रिया तादा जी, अब मैं चलूँ दर्शु को आप सब लोग इस वक देख रहे हैं कि गनेश आईपेस का एक्जाम देने के लिए हॉल में आ गया है लाउन में जनता की बहुत धीर है सब लोग यहां पर गनेश का हौसा बढ़ाने के लिए आए है मिस्टर गनेश बड़ी स्पीड में जा रहे हो, यह सेहत के लिए अच्छा नहीं है इसे स्पीड नहीं आइटिटूड कहते है आईपेस एक्जाम कोई खेतों में हल चलाने का काम नहीं है कमिशनर, मैं बहुत जिद्दिक किसम का इंसान हूँ जो ठान लेता हूँ से पूरा करने के लिए अपनी जिन्दगी दाओं पर लगा देता हूँ सोचता तक नहीं और आज जनता मुझे उस कुरसी पर देखना चाहती है आप में और मुझे में ज्यादा फर्क नहीं है आप 57 के हैं और मैं 27 का हूँ आप अलड़ी कमिशनर बन चुके और मैं ये एक्जाम देने के बाद ACP बन जाओंगा एक स्मॉल डिफ्रेंस है डिसिगनेशन चेंज हो जाएगा आपकी बातों पर जनता तालिया बजाएगी लेकिन मेरी बातों पर सीटिया बजाएगी आप तजुर्बेकार हैं और मैं खेर छोड़िये मैं एक्जाम देने जा रहा हूँ विश्मी बेस्ट आफ लग नो प्राब्लेम आल दे बेस्ट मिस्टर गनेश गनेश का IPS का एक्जाम बश्शुरूब होने ही वाला है एक्जाम हॉल के बाहर सभी लोग नजर बिचाए बैठे हैं गनेश पास होते हैं या फेल ये कुछ ही घंटों में पता चल जाएगा मुख्य मंत्री ने उसे IPS का एक्जाम दने का परिमिशन क्या दिया उसे लगता है कि वह पास हो जाएगा रहे ये पाचवी क्लास का एक्जाम नहीं है IPS का एक्जाम है दसवी के एक्जाम में मुझे दस चनम याद आ गए थे तो ये तो IPS का एक्जाम दे रहा लिख लिख और लिख सुबह दस बच कर 20 मिनेट पर गणेश का एक्जाम शुरू हो गया अब कुछ ही घंटों में परिक्षा का रिजल्ट आ जाएगा गणेश का IPS exam रिजल्ट बस डिकलियर होने वाला है सभी लोग इंतिजार कर रहे हैं गणेश पास होते हैं या फेल होते हैं ये कुछ समय बाद ही पता चल जाएगा अरे वो IPS बना तो क्या हुआ देश का प्राइम मिनिस्ट्र तो नहीं बन गया गनेश की पास होने की वज़े से जन्ता की खुश्योगा ठिकाना नहीं है उसे दुबारा आइपेस के पत्से सम्मानित करने के लिए मुख्यमंत्री जी और ग्रुहमंत्री जी उसके घर पहुँच चुके है गनेश जी कब ड्यूटी जॉइन करेंगे? जल्दी ही करेंगे, ही में जॉइन एनी टाइम नाओ, प्लीज फेक ओफिसर बनकर उन्होंने इतना कुछ किया है अब वो सच मुझ के ओफिसर है नजाने उन्होंने क्या-क्या प्लान करके रखा है थैंक्ट्यू विल्कम बैक सर्थ विल्कम बैक सर्थ हलो मैं आपका मुकाबला नहीं कर सकता हूँ लेकिन आपका डायलोग तो दही सकता हूँ भगवान के दया से पापा ने जो नाम मुझे दिया है वही नाम मैंने अपनी गारी को दिया है जब रच चलता है तो हवा का रुख बदलता है अशोक, प्रताप कड़े ग्रूप अफ कंस्रक्शन पर एक F.I.R. रेड़ी करो विदाउट पर्मिशन के कितने फ्लोर जे उसमें मेंशन करके बिल्डिंग्स को सीज करो और बिल्डिंग बनाते समय जितने लोगों की मौत हुई है उनके परिवार वालों को 15 लाख रुपिया कंपनी देगी ये पॉइंट उस F.I.R. में हाइलाइट करो नमस्कार सर हम गरीब किसान है सर हम अपने खेत में उगाई हुई सबजी मार्केट में बेचने जाते हैं तो वहां के गुंडे और दलाल हमें धमकाते हैं सर पहले हमें बहुत अच्छा भाव मिलता था सर नकली तराजू लगा करके हमें लूट लेते हैं सर अब आप ही बताईए कि हम क्या करें वेरा नमस्ते भाई क्या है इस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ और सिंटर में भी सिर्फ आपका नम सुना है बहुत बोलते हो बहुत बोलता हूँ बात में बहुत दम है भाली तेरे बोलबाचन की कोई कीमत नहीं है मतलब मेने जो सुना थो वो गÜलत है अप भाई यह ह्या है कि जो यहां आता है माला मालchild होके जाता है है ज्यादा सुनने की आदत नहीं है जितनी हाइट उतनाई बोल यहां पर क्यों आया है सुना है यहां अनाज की अच्छी कीमत मिलती है लाया हूं दिखाओ क्या हूं यह देखिये ले आया है रखो रखो खोड़ी देख लीजिये है जोड़े ज़रा गाड़ी का बजन दो कर यह लो अठारा क्वेंटल है मालिक बिल मालिक इसे बिल दे दे देख लो सब सही है ना ठीक है सब करेक्टी होगा यह पकड़ बिल हाँ जी यह लो बली गवर्मेंट के बजट के हिसाब से जो लॉट आया है उसमें 102 क्वेंटल माल होना चाहिए फिर वो माल 18 क्वेंटल कैसे हो गया कौन है बे तू तेरा बाप गणी असिस्टेंट कमिश्टरा पुलीस एक लोट में 24 क्वेंटल के हिसाब से रोजाना 50 गाड़ी लोड हुई तो 1200 क्वेंटल होता है और पूरे महीने का हिसाब करो तो 36,000 क्वेंटल करीब किसान से इस तरह से अनाच्चोरी करते हो ऐसे में किसान आत्मात्या नहीं करेगा तो क्या करेगा हर रोज किसी ने किसी करता ही करता है जितना तुम उने देते हो उसमें से 15 टका छीन लेते हो बचे 15 टका में वो कर्जा कैसे चुकाएंगे अपने परिवार को पा लेंगे कैसे यहां का ओनर कौन है प्रताब काले अफिसास क्रताब काले की जितनी भी दुकाने है सब पर नोटिस लगा दो और मेरी कमपनी से निकलने वाला माल बहुत लो क्वालिटी का है क्या है का रिजेक्ट किया ना आपको इतला कर दूँ कि यहां जो काम चल रहा है वो शुगर फैक्टरी का नहीं एक हॉस्पिटल का है आप जैसे लोगों से मठीरियल खरीद कर अगर बिल्डिंग बनाई तो सो साल की बजाए वो दो साल में ही गिर जाएगी तुम कुई ताजमाल बना रही हो क्या मेडम जो सौ साल तक टिकार है आफटर ओल यह गवर्मेंट हॉस्पिटल ही तो है अब तो सरकार पांस साल तक नहीं टिकती किसी चीज़ की गारंटी नहीं चुप चाप कॉलिटी पेप जाने को सूच रहा हूँ एई मुझे लड़कियों पर हाठ डाल कर उस पर जुल्म ढाना पसंद नहीं है गसीट कर ले जा और साइन करा और अगर साइन ना करें तो इसके हाथ काट देना और मेरे पास लाना सब्सक्direक किसे तेंस नहीं कर पंढर से को सीज़ केन तहुत कर दोर संदो से लाक्रेंस मुटまず ही चल्कियों चल्ड़कयों पिर्ज़्ंदेय्यों है टाइमिंग एक दम करेक्ट है ना मेरा फिल्मों में दिखाते हैं सब कुछ हो जाने के बाद पुलीस वाले अक्सर लेट पहुंचते हैं लेकिन मैं थोड़ा हट के हूँ मैं पहले ही आ जाता हूँ देखो जैसे हमारे देश की फ्लैक की इज़त होती है ओैसे हमारे देश की लड़कीओं की होनी चाहिए फ्लैक की बेइज़ती मेरी बेइज़ती है तो फिर किसी लड़की की बेइज़ती मेरी बेज़ती हुई ना और उपर से ये तो मेरी करल फ्रेंड है समोरे, बोरे सना पूरे! समोरे, बोरे सना पूरे! आफ . ब나벨 ब लगूरे , ब나벨 आफूरे , वोरे , बन當 , बन dale fund ! वोरे , बन कहाँ !!! आफ वुदध ! तर्शीगे ग्राथू मा्सीगे मान्दू तर्शीगे पोग्टू अएनब टाउ पाल्लैस्टू सुझ्सू गुट्रिटूट्थू वाइल इवैंट इनु हैनब टाउ मैं तुमसे एक बात पूछना चाहती हूँ पूछो तुम कहते हूँ तुम मुझे नहीं चाहती अकसर डाटते हो फिर तुमने मेरे लिए फाइट क्यों की और मुझे मेरे घर तक छोड़ने क्यों आए अगर तुम्हारे दिल में कुछ नहीं तो इसको मैं क्या समझू पुलिस सिर्फ अपने गर्फरेंड की हिफाज़त करो ऐसा कानून के किसी किताब में रूल नहीं लिखा गया वैसे मेरे सपनों का हीरो इतनी अच्छी फाइट करता है मुझे नहीं पता था तुम अभी मेरे बारे में कुछ भी नहीं जानती हो थोड़ा वक्त दो सब कुछ जान जाओगी अपने मालिक के लिए टिफिन बर खा इसे देख क्या रहा है खा इसे क्या हुआ तुझसे एक निवाला भी नहीं खाया गया रोच सेंकडों बच्चे यही खाना खाते हैं आज सौ बच्चे यही खाना खाकर हॉस्पिटल में एड्मिट हो गएं बच्चों को फूड पॉजन हुआ यह प्रूब हुआ यह बच्चों को को चुआ तो फिर सोच लेना मरते हैं तो मरने दो प्राकिर्टी कापदा आती है भुकब में मरते हैं सुनामी में मरते हैं यह भी वैसा ही है जब से तुने ओरिजनल खाकी पहना है तब से तुझे पता नहीं क्या हुआ कि तु नहादोकर मेरे पीछे पढ़ गया है कभी मजदूरों का सपोर्ट कभी किसानों का सपोर्ट कभी ड्राइवर्स का सपोर्ट आखिर तो चाहता क्या। उस सपोर्ट के वज़े से ही मैं यहां हूँ। अपने परिवार को पालने के लिए मैं खुद मज़़ूरी करता था। किसानों को इसलिए सपोर्ट करता हूँ, क्योंकि मैं खुद एक किसान रह चुका हूँ। हमारे देश के किसान अगर एक साल के लिए हल नहीं उठाए, तो पूरा देश भूखा रह जाएगा। ड्राइवर्स को सपोर्ट इसलिए करता हूँ, क्योंकि हमारे देश के अर्थ व्यवस्ता उनी के वज़े से चलती है। एक दिन अगर ड्राइवर्स टियरिंग नहीं पकड़े या काम पर नहीं आये, तो तुम जैसो का पूरा हिसाब की दब डबा गोल हो जाएगा। मान लिया। तो जो भी कह रहा है वह बिल्कुल सही कह रहा है। अब खाना खालू, ठंडा हो गया है। चलो, खड़ा हो जा। एस उन छोटे। खड़ा हो जा बोलाना। उस खाने में अगर जहर मिला तो तूग गया काम से। तेरा काउंटडाउन अब शुरू हो गया है। 24 घंटे के अंदर तेरे सामराज जगा एक एक दिन का विखेर कर। तुझे एक एक निवाले के लिए मजबूर नहीं किया। तुझे वीच चौरा है पर खड़ा करके तेरे हाथ में कटोरा नहीं थमाया। तो मेरा नाम गणेश नहीं। पूरे शेयर में अगर तुझे कहीं भी नौकरी नहीं मिली ना। तो मेरे घर पे एक वाच्मेन की जगा खाली है। जब चाहे आकर ड्यूटी जॉइन कर लेना। क्या कहा तोने। सोच के देख मेरे डायलॉग हकीकत का रूप ले लेगा। गुद मॉर्निंग सार। गुद आफ्टर लून सार। गुद इबलिंग सार। चाहे अट्रियूटेश का अब इस मेरे खाला। गाड़ी की पॉलुशन टेस्ट कभुई। सर तीन दिन पहले कर वाय था सर। आजकल सभी जगे पेट्रॉल में मिलावटा है सर। वो भी घास लेट एक कैन में दस लेटर पेट्रोल डालो मिया कैन में नहीं दे सकते सरकार ने मना किया है तो ठीक है गाड़ी में डाल दो दस लीटर मिया हो गया ओफिसर, कहां का मेज aggressive सही और कहां का कम आ रहा है। प्रताप काले के पेट्रोल itaн में हमें मिल ली जोछे प्रताप काले का पंप भी बहुत हैं प्रताप काले के सारे पेट्रोल पंप्स को शीज कर दो आप आप गणेश के फोटो के सामने सिंगल लैग पर तपस्य क्यों कर रहा है हो मैं अकेला हैं कॉंसंट्रेट कर रहा हूं लेकिन गणेश मुझे डिस्टरब कर रहा है अब मैं उसे डिस्टरब कर रहा है और हमारे शंकर का क्या उसे फिलाल अंदर ही रहने दो अब गणेश को हमें चड़ से ही हिलाना पड़ेगा मतलब गधों को लाच से मारा जाता है अकल मंदों को अकल से मारा जाता है अब मुझे एक कांद की जरूरत है मुझे डिस्टरब म हमारा करनेश इस पुलीस यूनिफॉर्म में कितना अच्छा लग रहा है ना आखिर पोता किसका है अब अज्ब कर लेवे सेड़ सेड़ से म मुग मैं नव नव nasıl है अजिएतों कितना लगी भुब अ सेर मैं वाच्मेन बन गया हूँ सेर अपना काम मैं बहुत इमांदारी के साथ कर रहा हूँ सेर अपने दादा दादी की बोड़ी को अपने घर ले जाओगे या डिरेक्ट मैं वहाँ पहुचा दूँ वच्मेन हूँ न सेर इमांदारी तो दिखाने ही पड़ेगी दुफ दुवच वच्में वच्ट ! वच्ट ! वच्ट ! झाल झाल सेर, मैंने वाच्मेन की ड्यूटी बहुत ही इमानदारी से निभाई है ने सेर आप ज़रा डियाईजी आफिस जाएए ना सर क्या बात है सर प्ले दे वीडियो नमस्ते, प्रताप काले टीवी, ब्रेकिंग निउस मैं आपका वाच्मेन बोल रहा हूँ मैंने अपना काम बहुत इमानदारी के साथ निभाया अरे भाई वो क्या डायलोग था रत से हवा का रुख बदलता है गनेश आता है तो तुफान आता है जब प्रताप आता है तो आती है सुनामी डिपार्टमेंट के हर ओफिसर्स की बेटियां मेरे पास है कॉंस्टेवल हो या ज़ाडू वाला हो या डियाई जी हो सबकी बेटियां आपने गनेश बया को बार बार पुकार रही है आरे वो न देखो तुमारी बेहनों की इज़त का सवाल है और यही नहीं तुमारी गल्फरेंड भी यहाँ है अगर तुम मर्द का बच्चा है तो आकर बचा लो अगर तुमने पुलीस के वर्दी पहन कर पुलीस के ड्यूटी निभाई होती तो तुमारी बेटी आज वहाँ नहीं होती पुलीस वो आ गया अगर वो आ गया बेढर क्रुमारी ख dinheiro ऴंज दुमने ंज है जुम्टल प्रण्वल से तुमारी रिण वहती घर्ध्मारी शुमारी तुमारे वहतीर बेयन पुमारी बेटी्ट तुमारी वहती keeping वहती है तुमारे वहती है लःते हैं, लगाँ जलूलू presumयgrid हुआ जल고 हीज merciful लाँआ, लाँज बेस उडनी की लोगाँए लिए जएख जळिए का लिए हुआ लगाँ हुआ जएढ़ मैं जई़ डष्जा गोलियां खतम और तेरी सिंदगी भी कर देरी कर दो कर दो कर दो ज्याल वाधा वाधा przन और हो देख छोटे, जिन लड़कियों को बचाने के लिए तू यहां आया है, उन सब को मैंने उस कंटेनर में बंद कर दिया है, तेरे पास सिर्फ पांच मिनट है, बचा ले, वरना वो सब की सब मौत के मौह में चली जाएंगी मौत कार्ड़कियों को अल्ड़कियों को झाया 특 conjंब के सब में दिएर इसे कम ध५़के यू रखताई विरी तेरणा से Casey ऋन से बार कि जाएंगिए है! ईवाजюсь जए दिख हैं एफफ़ एख़ऊ ठाव आप़्यन झारभ भे जो हिल रहां है इमोष रहां है। करता है। ठर रहां है। पूह लर यसर व dispåнов लिखनी कथर दो बष्व dif रहां है давा दो हुआ रड़ गनेश ने जो बहादुरी का काम किया है वो बहुत सराहनी है इसलिए राज्य सरकार प्रती वर्ष बहादुर सिपाहियों को जो शौरे चक्र देती है वो शौरे चक्र इस साल गनेश को बहादुरी के लिए दिया जाएगा ऐसा हमारी सरकार ने फैसला किया है और इसी के साथ-साथ उन्हें डिपटी अब कमिशनर भी बनाया जाता है किये पेटा मेरी एक रिक्वेस्ट है सर कहिए आईएस हो या आईपीएस हो या फिर सरकार के कोई भी नौकरी हो पूरी आजादी के साथ उन्हें करने का हग दिया जाए तभी देश तरक्य करेगा सर शूर जरूर कोशिश करूँ तैंकि यू सर ये क्या है ये मेरा रेजिगनेशन लेटर रेजिगनेशन क्यों खा की पेहन कर लोगों का भला करने का जो बीड़ा मैंने उठाया था वो अभी लगबग पूरा हो चुका है फिर से अगर कोई शैतान आया सर तो मैं फिर से ड्यूटी जॉइन कर लूँगा गनेश जी गनेश जी मुझे भी आपके जैसा बनना है उसके लिए मैं क्या करूँ पढ़ाई करनी होगी बुद्धिमान बनना होगा खुद से पहले लोगों का सोचना होगा माबाप की इजज़त करनी होगी जो लोग हमारी रक्षा करते हैं जो लोग हमें रोटी देते हैं उन सब को सल्यूट करना होगा कमान बॉइस सल्यूट